हेलो जयवर्धन, कैसे हो?
हेलो अरविंद भैया, बढ़िया।
जयवर्धन नाम नोट कर लो, दस पंद्रह साल में एक बहुत ही क्रेडिबल और अच्छे हिस्टोरियन जो उभर कर आ रहे हैं। अभी तो पच्चीस साल का लड़का है, है ना?
एक साल ज़्यादा <laughs> छब्बीस हाँ।
छब्बीस। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन अपना दे दो जय।
मेरा नाम JayVardhan Singh है। आ, मैं अभी जेएनयू से Ancient Indian history में PhD कर रहा हूँ। फर्स्ट ईयर मेरा कंप्लीट हुआ है और मेरे को history में इंटरेस्ट है और साथ में मेरा एक YouTube channel भी है जिसमें मैं indian history के बारे में बात करता हूँ।
हम्म YouTube channel बहुत ही बढ़िया है आज के टाइम में मेरे ख्याल से। उस तरीके की, जिस तरीके से आप वीडियोस बनाते हैं Ancient Indian history से लेके इवन medieval history पे भी काफ़ी अच्छी वीडियोस हैं, तो वो ज़रूर आप सब्सक्राइब करें, हम लिंक भी उसमें डालेंगे। तो हम एक जय के साथ एक सीरीज़ करने वाले हैं history के ऊपर, तो हम शुरू से शुरू करेंगे, बिल्कुल शुरू से नहीं, जब हम उसको इंडस वैली का जो सिविलाइजेशन है, सरस्वती सिंधु सिविलाइजेशन, उसको हम स्किप कर रहे हैं, बट जो उसके बाद राइज ऑफ Magadh है और जो सेकंड urbanisation जो है वहाँ से हम शुरू करेंगे। इसमें सबसे पहले ये बताइए कि जो ancient history है उसके बारे में हमारे पास जो तथ्य हैं वो बहुत कम हैं, तो बहुत सारी चीज़ें व्याख्याओं पे निर्भर करती हैं। तो ये बताइए कि कितना जो हम पढ़े हैं अपने स्कूल में, ancient history काफ़ी बोरिंग लगता था, तो उस हिसाब से वो कितना Factual है और कितने उसमें इंटरप्रिटेशंस ज़्यादा हैं?
देखिए, पहली बात तो जब ancient history हमें एविडेंस बहुत कम मिलते हैं। जैसे मैं एग्जांपल दूंगा, पुष्यमित्र शुंग का नाम हमने बहुत सुना है।
हम्म।
अब पुष्यमित्र शुंग की उस उनके द्वारा लिखी कोई इंस्क्रिप्शन नहीं हमारे पास है नहीं, और एक या दो इंस्क्रिप्शन है, वो भी दो तीन लाइन की इंस्क्रिप्शन हैं। बाकी हमको रिलाय करना पड़ता है ऐसे सोर्सेज पे जो कि ज़्यादातर लिटरेरी सोर्सेज हैं, और वो लिटरेरी सोर्सेज जो कंटेम्प्रेरी नहीं है, मतलब उस समय नहीं लिखे गए जिस समय पुष्यमित्र शुंग एग्जिस्ट करते थे।
हम्म।
तो उसी के कारण अब 400-500 साल पुरानी बात तो मतलब नए सोर्स लिख रहे हैं जो 400-500 साल का गैप हो गया है जो इवेंट्स को बता रहे हैं, तो उसमें जाहिर सी बात है अलग अलग वो आ जाएंगे। तो जैसे अभी अब अगर हम आज इस इस सेकंड urbanisation की बात करेंगे इस एपिसोड में, तो इसमें आप मैं कोशिश करूँगा ये दिखाने के लिए कि कैसे एक सोर्स हमारा कोई दूसरी चीज़ कह रहा है, दूसरा कुछ दूसरी चीज़ कह रहा है।
हम्म। हम्म।
फिर उसमें साथ में क्या होता है कि अब ancient history में आपको आर्कियोलॉजिकल एविडेंस का भी इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि लिटरेरी सोर्सेज हैं नहीं इतने। मौर्यन एपिसोड, मौर्यन एम्पायर हम इतना कहते हैं, इतना कहते हैं मौर्यन एम्पायर, तो मौर्यन एम्पायर में अशोक के इंस्क्रिप्शन हटा दें तो कुछ नहीं बचा हमारे पास आर्कियोलॉजिकल इंस्क्रिप्शनल एविडेंस खासकर।
हम्म।
तो इसीलिए Ancient history में interpretation का बहुत बड़ा रोल है। और interpretation हम ऐसे देखते हैं कि एक ही जो एविडेंस है या उसको हम दो तरीके, दो हिस्टोरियन अलग अलग तरीके से कंक्लूजन उसको दिखा रहे हैं।
हम्म।
तो जैसे एक एग्जांपल मैं देता हूँ गुप्त गुप्ता एम्पायर का बड़ा मतलब सबने सुना है उनको, golden period, classical period कहा जाता है।
Golden period.
तो उसमें ना, उसमें एक डिबेट चलती है कि भाई जो गुप्त emperors थे उनका वर्ण क्या था।
हम्म।
अब वर्ण में दिक्कत क्या है कि जैसे तीन बेसिक आपको व्यूज़ मिलते हैं। पहला व्यू है कि भाई जो गुप्त थे वो वैश्य थे, फिर कुछ हिस्टोरियन कहते हैं ब्रह्म ब्राह्मण थे और कुछ कहते हैं क्षत्रिय थे।
हम्म।
अब क्षत्रिय और ब्राह्मण वाला जो डिबेट है उसमें क्या है कि कुछ हिस्टोरियन कहते हैं कि भाई देखो जो गुप्त थे उन्होंने अपनी बेटी की शादी, प्रभावती गुप्ता उनका नाम था, उन्होंने अपनी बेटी की शादी करी थी वकाटकों से। वकाटक जो थे वो ये आपका नर्मदा के नीचे के एरिया में रूल करते थे, जो हाँ जो नागपुर रीजन है वहाँ पे, तो वहाँ पे रूल करते थे।
अपर महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, ये वाला रीजन। हम्म हम्म।
अब उन्होंने रूल करी। अब वकाटकों का हमारे पास एविडेंस है कि हम 80% श्योर हैं कि वो ब्राह्मण थे। तो गुप्त जो है अपनी शादी कर रहे हैं वकाटकों से, और उस पीरियड में कर रहे हैं जहाँ पे वर्ण जो सेम मैरिजेस होती थी, एक वर्ण का व्यक्ति अपने ही वर्ण में शादी करता था, तो इसीलिए वो ब्राह्मण हुए।
हम्म।
उन गुप्त अपने इंस्क्रिप्शन में, कोई इंस्क्रिप्शन में मेंशन नहीं है कि भाई उनका जो वर्ण है वो क्या है।
तो ये
तो अब अब यही जो आर्ग्यूमेंट है,
तो क्या इससे ये भी किया जा सकता है कि क्या जाति उतनी महत्वपूर्ण थी या नहीं थी?
नहीं उसमें देखिए बात यह है कि जाति तो थी, क्योंकि जो उस समय के टेक्स्ट हैं वो जो वर्ण आइडेंटिटी है उसको बहुत ही अच्छे तरीके से वो उस पर एम्फसाइज करते हैं।
हम्म। हम्म।
अब गुप्तों ने क्यों नहीं करा अपने वर्ण का, उसका आर्ग्यूमेंट आप अलग तरीके इंटरप्रेट कर सकते हैं कि भाई क्यों नहीं कर रहे।
हम्म।
तो एक आर्ग्यूमेंट लोग ये कहते हैं कि भाई जैसे जैसे मेरा जो मानना है कि उनके उनका जो वर्ण था उनके लिए बहुत ऑब्वियस था, वो बताने की उनको ज़रूरत नहीं थी।
ओ प्रिविलेज।
हाँ, प्रिविलेज कह सकते हैं, या फिर मेरे हिसाब से जैसे जैसे बहुत सारे आप टेक्स्ट पढ़ते हैं ना, उसमें कुछ डिटेल्स जो होती हैं बहुत ऑब्वियस होती हैं। तो जैसे अब मान लीजिए हम कार चलाते हैं, अब किसी एक सोसाइटी में जहाँ पे कार एग्जिस्ट नहीं करती, तो आपने बोला मैं कार से आया।
हम्म। हम्म।
अब उसके लिए जो हमारे लिए कार का मतलब कार से आया तो बहुत सारी चीज़ें हम हम समझ गए कार मतलब चार चार उसके पहिए हैं, उसमें इंजन है, ये सब है।
कोई बड़ी बात नहीं है। हम्म।
अब जिस सोसाइटी में कार एग्जिस्ट ही नहीं करती तो कार से आया उसे समझ में ही नहीं आएगा, तो आपके लिए कार बहुत ऑब्वियस है। वैसे ही अगर गुप्तों के लिए उनका उनको लगता था कि भाई हमारा वर्ण सबको ऑब्वियस है, तो ये अब जैसे जो क्षत्रिय आर्ग्यूमेंट जो देते हैं कि उनका वर्ण क्षत्रिय था, तो वो एक एक ये कहते हैं कि देखिए जो पीरियड था ना उसमें जो लड़का है उसका वर्ण हायर है और लड़की का अगर वर्ण लो है तो उसमें मैरिज हो सकती है।
अच्छा। हम्म।
तो इसीलिए जो अगर वो गुप्त क्षत्रिय थे सेकंड वर्ण हायरार्की में सेकंड वर्ण आता है तो इसीलिए उन्होंने ब्राह्मण के मतलब एक जो वकाटक थे उन्होंने उनसे अपनी लड़की की शादी करवाई।
हम्म। ओ।
तो एक ही एविडेंस है, उसका interpretation आपने दोनों ने अलग अलग तरीके से कर दिया।
interpretation. हम्म।
और फिर तो यही बाकी और भी जगह हम देखेंगे कैसे कि एक ही interpretation को अलग अलग हिस्टोरियन कैसे इंटरप्रेट करते हैं।
हम्म।
तो अभी मतलब आपको बहुत सारे एग्जाम्पल दिखेंगे। तो उसमें मतलब हमको एक चीज़ हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि जो आप पढ़ रहे हैं specially ancient Indian history case में इंटरप्रिटेशंस हैं।
हम्म।
हाँ इंटरप्रिटेशंस आपकी अच्छी या बुरी हो सकती है, लेकिन at the end of the day जो आप पढ़ रहे हैं वो interpretation है।
हम्म।
Exact history specially ancient Indian history के केस में एग्जैक्ट history कोई होती नहीं है, क्योंकि एविडेंस ही नहीं है तो आप क्या करेंगे।
अब जैसे हम स्कूल में पढ़ते थे और इस इस बात पे बहुत सारी डिबेट्स हैं। जब स्कूल में पढ़ते थे हमको ये डिफरेंशिएट नहीं होता था कि ये फैक्ट है या ये interpretation है, क्योंकि जैसे सरकार बदली 2004-5 के बाद आपने देखा होगा कि नया क्यूरिकुलम आ गया था, उसके बाद काफ़ी चेंजेस हुए थे history टेक्स्ट टेक्स्ट बुक्स में। तो हमको ये नहीं पता था कि ये जिन्होंने लिखी हैं बच्चों के लिए बुक्स, ये उनका interpretation है या सोर्सेज, एक्चुअल सोर्सेज क्या कहते हैं। तो स्कूल में जो पढ़ाया जाता है क्या उसमें वो डिफरेंशिएट करना चाहिए या for simplicity you have to maintain that?
Uh, मेरे हिसाब से क्योंकि इंटरप्रिटेशंस अगर आप एकदम शुरुआत में बताने लग गए ना तो दिक्कत हो जाती है।
Hmm हम्म
जैसे जैसे मैंने B A M A history से करा है तो बी ए एम ए में हमारे जो डी यू का सिलेबस था, मैंने Delhi यूनिवर्सिटी से करा है, तो Delhi यूनिवर्सिटी में आपको Factual history पे ज़्यादा जोर नहीं देते। वो आपको बताते हैं कि भाई डिबेट क्या क्या है चल रही है, जैसे फ्यूडलिज्म डिबेट है या और सारे डिबेट्स हैं उसमें।
हम्म
तो डिबेट उनका मेन मकसद ये है एम ए और बी ए में पढ़ाने का कि आपको ये पता चले कि भाई हिस्टोरियंस जो हैं वो जो पढ़ रहे हो आप, वो जो लिखा है वो एक interpretation है, उसके आसपास डिबेट चल रही है, तो वो आप जानो, क्योंकि फैक्ट्स के पीछे जो आप पढ़ रहे हो interpretation और उसकी स्टोरी क्या है वो आप समझो।
हम्म
तो ये चीज़ आपको बी ए एम ए में मिलती है देखने को। आप फोर्थ और फिफ्थ या सिक्स सेवन्थ एट्थ में अगर हम डिबेट, जैसे भक्ति मूवमेंट है, भक्ति मूवमेंट के पीछे बहुत डिबेट चल रही है कि भाई उसके ओरिजिन का कारण क्या था।
हम्म
अब उसमें पता चले लोगों ने भाई दो दो तीन तीन किताबें लिख रखी हैं। अब वो चीज़ अगर आप सातवीं आठवीं के क्लास के बच्चे को अगर पढ़ाने लग जाए तो वो, वो वैसी history नहीं पसंद है उसको, तो पता चले और ही वो भाग जाए history से। तो मेरे हिसाब से सिंप्लीफाई तो आपको करना पड़ेगा।
हाँ।
अब किस हद तक सिंप्लीफाई करते हैं वो डिपेंड करता है आपका जो जो करिकुलम बना रहे हैं उनका क्या वो है।
अब एक बात तो ये है कि जो interpretation है वो शायद आप सिंप्लिसिटी के लिए आप किस तरीके से करते हैं, लेकिन उसको भी इंटेलिजेंटली जो सारी डिबेट है वो तो यही है ना कि एक तरफ वाले बोलते हैं कि Marxist history है, एक तरफ बोलते हैं कि सेफ्रनाइजेशन कर रहे हो। तो स्कूल्स क्या हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्या स्कूल्स हैं, थॉट्स प्रोसेसेस हैं, किस बेसिस पे वो इंटरप्रिटेशंस अलग अलग हैं अलग अलग लोगों की?
तो देखिए, जैसे जो modern indian history राइटिंग है वो शुरू होती है जब ब्रिटिश आए हमारे यहाँ पे तब से।
हम्म।
और ब्रिटिशर्स का मेन एम था जब उन्होंने ये यहाँ पे रूल करना शुरू करा कि भाई यहाँ यहाँ के कल्चर को समझें जिससे हम इफेक्टिवली रूल कर पाएँ इनको। तो इसीलिए उन्होंने जो indian history पढ़ना शुरू करा। और जो पहला स्कूल बोलते हैं उसमें उसमें दो फैक्शंस आप कह सकते हैं, तो इम्पीरियल या ब्रिटिश स्कूल ऑफ या imperialist school of Indian history कहते हैं उनको। एक तरफ हमको इसी जो ब्रॉडर स्कूल है उसमें एक तरफ हमको दिखता है कि भाई कुछ स्कॉलर्स जो हैं वो जैसे एक बुक है तो उसमें दो टर्म इस्तेमाल करेगी, इंडोमेनिया और इंडोफोबिया।
अच्छा।
इंडोमेनिया में मतलब वो बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा प्राइड के साथ बता रहे हैं और उनको मतलब बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ों के बारे में जो इंडियन कल्चर की हैं वो दिखा रहे हैं, संस्कृत संस्कृत लैंग्वेज की क्या ब्यूटी है संस्कृत भाषा की वो बता रहे हैं।
हम्म।
और इंडोफोबिया वालों का है कि भाई यहाँ पे जो जैसे मेनली जो मिशनरीज थी उनका लिटरेचर जो था ये आप कह सकते हैं India फोबिक लिटरेचर था। तो उसमें जैसे वो दिखाते हैं कि भाई ये जो करप्ट हिंदू ऐसे टर्म इस्तेमाल हो रखी हैं उसमें कि उनका है कि भाई जो रिलीजन वो प्रैक्टिस कर रहे हैं वो एक करप्ट फॉर्म है।
हम्म।
ब्राह्मण जो हैं वो एक तरह से जो एकदम यानी टिपिकल हमारे पास इमेज आती है कि भाई प्रीस्ट लालच लालची जो अंधविश्वास में जो मानने वाले हैं।
हम्म।
तो एक सेक्शन ये है, ये दोनों सेक्शन आपस में डिबेट कर रहे हैं, तो ये पहला स्कूल हो गया। फिर उसके रिस्पॉन्स में जब इंडियन नेशनलिस्ट मूवमेंट चलनी शुरू हुई आपके ट्वेंटियथ सेंचुरी में, तो उसके रिस्पॉन्स में आता है nationalist school of Indian history writing. तो उसमें जैसे आपके आर डी भंडारकर, ये आर जी भंडारकर, ये सब स्कॉलर्स जो हैं वो nationalist school of Indian history में आते हैं।
हम्म।
कुछ लोग आर सी मजुमदार, के नीलकांत शास्त्री, इनको भी इंक्लूड करते हैं nationalist school of Indian history में। फिर फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ का जो पीरियड है उसमें राइज होता है Marxist school of Indian history. इसमें सबसे जो प्रोमिनेंट और सबसे जो पहले स्कॉलर्स थे जिन्होंने, मैं ये कहूँगा कि भाई फाउंडेशन रखी Marxist स्कूल की, उनका नाम था डी डी कोसाम्बी।
फिर डी डी कोसाम्बी के बाद आपके आर एस शर्मा, ये सब स्कॉलर्स आए। और अब जो है आप ये मान लीजिए सेवनटीन सेवेंटीज़ और एटीज़ के बाद से Marxist school of Indian history writing जो है वो एक तरह से आप कह सकते हैं कि उतना इन्फ्लुएंशियल नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि मतलब कि क्योंकि जो Marxist school of Indian history writing था उनका जो Marxist प्रिंसिपल्स हैं उसके थ्रू उसके लेंस से वो indian history को समझते थे कि
हम्म। हाँ तो वो उससे क्या फ़र्क पड़ता था? जैसे कुछ इंटरप्रिटेशंस उनकी रही होंगी।
जैसे अभी हम बात करेंगे urbanisation की तो urbanisation में Marxist जो school of Indian history writing था तो उसमें जैसे उनका ये कहना था कि भाई आयरन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है।
हम्म। हम्म।
जैसे जब आयरन आया तो ये शुरुआत में डी डी कोसाम्बी ने लिखा और आर एस शर्मा ने इसको एक्सपेंड करा कि जैसे आयरन जब पहली बार आता है इंडियन मतलब इंडियन subcontinent में तो हम देखते हैं कि आयरन के आने से एक तरह से रेवोल्यूशन होता है। और उनका लिटरली एक फ्रेज इस्तेमाल होता है रेवोल्यूशन का कि उसमें हम देखते हैं भाई आयरन से सबसे पहले तो आपके साथ क्या होगा कि आप जो जो ये पर्टिकुलरली मिडल गैंजेटिक प्लेन का इलाका है, गंगा वैली का, उस समय बहुत फॉरेस्टेड था। वहाँ पे जैसे अभी हम देखते हैं खुले खुले मैदान हैं अभी यहाँ पे तो पूरे नॉर्दर्न प्लेन्स में कोई फॉरेस्ट तो मेजर फॉरेस्ट तो है नहीं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था, फॉरेस्ट थे।
हम्म।
तो पेड़ों को काटने के लिए आपको लोहे के औजार चाहिए, तो पेड़ कटे उससे लोहे लोहे की वजह से। फिर उसके बाद जो यहाँ की सॉइल है पर्टिकुलरली मिडल गैंजेटिक प्लेन्स की, मिडल गैंजेटिक प्लेन आपका शुरू होता है लगभग समझ लीजिए प्रयाग से लेके बिहार तक का पूरा एरिया कवर करता है। तो यहाँ की जो सॉइल है वो है हार्ड एलुविलियम सॉइल। तो उसमें क्या है कि उसमें जो आपके लकड़ी के हल है ना वो चलेंगे नहीं अच्छे से, तो हलों में फिर लोहे का इस्तेमाल हो रहा है। तो आप पेड़ काट रहे हैं जिससे कि आप मैदान बना सकें जिसमें खेती कर सकें, और उसमें लोहे के औजार इस्तेमाल कर रहे हैं खेती करने के लिए। तो एक तो आपकी जब खेती होगी, खेती बढ़ेगी तो आपके आ, मतलब सरप्लस आएगा, सरप्लस से फिर हायरार्कीज बन रही हैं। वर्णा जैसे जो उनका क्लासिकल एग्जाम डेफिनेशन है कि आ, ये जब सरप्लस बढ़ा, सरप्लस से फिर हायरार्कीज बढ़नी शुरू हुई कि वर्ण हायरार्की शुरू हुई, शूद्र ये करेंगे, क्षत्रिय जो है वो वॉरियर क्लास हो जाएगी, प्रीस्टली क्लास ये हो जाएगी। फिर उसके बाद आयरन के आयरन की मदद से हम देखते हैं कि पहली बार कॉइनेज, मेटेलिक करेंसी का इंट्रोडक्शन हुआ, क्योंकि जैसे जो इस पीरियड की करेंसी है उसको कहते हैं punch marked coins. Punch marked coins होते क्या थे कि जैसे लंबी लंबी आपने शीट्स ली, मेनली हमको एविडेंस मिलता है सिल्वर और कॉपर का। लिटरेरी टेक्स्ट में जैसे अब एग्जांपल देते हैं, जो आप बात कर रहे थे कि कैसे एविडेंस कम है, तो लिटरेरी टेक्स्ट में हमारे पास बहुत एविडेंस है कि सोने के भी होते थे, और सोने का हमारे पास इक्का या दुक्का हमारे पास सिक्के अभी मिले हैं।
जब तक जितनी एक्सकवेशन हुई अभी तक। तो उसमें होता था जैसे स्ट्रिप्स हैं आपकी तो स्ट्रिप्स काट काट के छोटी छोटी स्ट्रिप्स बन गई हैं।
हम्म।
ज़्यादातर रेक्टेंगुलर शेप होती थी और उसको आप पंच करते थे लोहे के उससे और उसमें फिर शेप आ जाती थी। तो पंच करने और काटने के लिए लोहे का औजार इस्तेमाल करा। तो मेटेलिक करेंसी होगी तो इस पर ट्रेड बढ़ेगा। तो ट्रेड बढ़ना शुरू हुआ। फिर उसके बाद जो कार्ट व्हील्स होती है
लोहे से कट जाता है क्या गोल्ड?
गोल्ड हाँ गोल्ड तो बहुत वो है ना गोल्ड और ये सिल्वर बहुत सॉफ्ट मेटल्स हैं ये।
अच्छा। गोल्ड सिल्वर हो जाता है। हम्म हम्म।
तो वो कट जाएंगे। तो उसमें तो ये सब क्या है कि एक जो आपका सोना आया है सोना कह रहा हूँ लोहा आया है तो लोहे से कितनी सारी चीज़ें होगी?
सो सारी जड़ उनके हिसाब से सारे फसाद की जड़ <laughs> वही है।
लोहा है। फिर जैसे जो अब नए स्कॉलर्स आए हैं, जैसे दिलीप चक्रवर्ती और बाकी सब और लोग हैं तो दिलीप चक्रवर्ती खासकर उन्होंने एक उनकी किताब है तो उसमें उन्होंने लिखा है कि जितना इम्पोर्टेंस आप लोहे को दे रहे हैं ना, उतना हमें, हमको देखने को नहीं मिलता।
हम्म।
क्योंकि जब हम आर्कियोलॉजिकल एविडेंस देखते हैं तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस में हम ये देख रहे हैं कि सोसाइटीज़ में जैसे सिटीज़ डेवलप होनी शुरू हो गई हैं और जो ये आपका लोहा है वो हमको बाद की लेयर्स में दिख रहा है। तो उनका कहना है, और दूसरा एग्जाम्पल वो ये देते हैं कि भाई जब लोहा आया तो ऐसा नहीं कि क्रॉप पैटर्न्स चेंज हो गए, नई नई क्रॉप्स इंट्रोड्यूस हो गई, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। तो जितना हम वैल्यू लोहे को दे रहे हैं उतनी है नहीं।
हम्म।
तो जैसे ये एग्जाम्पल एक Marxist, फिर उसके बाद गुप्त पीरियड में आप चले जाएंगे तो एक फ्यूडलिज्म और अर्बन डिके का कॉन्सेप्ट शुरू हो जाता है। तो वो वाला उसके बाद का कि Marxist के हिसाब से फ्यूडलिज्म फेज आई, फ्यूडलिज्म के बाद फिर एक अर्बन डिके आया, तो ये सब नए स्कॉलर्स के हिसाब से ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो ये पूरा का पूरा है। फिर उसमें जैसे Kaliyug का एग्जाम्पल है, तो Kaliyug के एग्जाम्पल में Marxist school of Indian history writing के हिसाब से ये फिनोमेना शुरू हुआ है आपका पोस्ट मौर्यन फेज में।
अच्छा।
हाँ, तो पोस्ट मौर्यन फेज में जो Kaliyug का कॉन्सेप्ट था, तो जो उस समय के ब्राह्मणिकल सोर्सेस थे, तो उसमें उन्होंने देखा कि जो उनकी पहले अथॉरिटी थी वो अब रही नहीं, क्योंकि नए नए इन्वेडर्स आए हैं आपके, जो शक, पहलव, इंडो ग्रीक्स, ये सब आए। तो वो अथॉरिटी जब ख़त्म होगी ना, तो उनके अंदर एक एनजाइटी है, और वो एनजाइटी रिफ्लेक्ट हो रही है जो ये Kaliyug का आइडिया आया है ना उसमें।
हम्म।
तो ये है, मतलब हम डिस्कस कर सकते हैं बाद में जब डिस्कस करेंगे उस पीरियड को कि कैसे वो एविडेंस इस्तेमाल करते हैं ये दिखाने के लिए कि जो फ्यूडलिज्म का कॉन्सेप्ट है कैसे डेवलप हो रहा है।
तो ब्लैक एज जो है उसको Kaliyug से जो जोड़ा गया है कि हमारा अब इन्फ्लुएंस खत्म हो गया है तो इसलिए खराब दिन शुरू हो गए।
हाँ तो हाँ तो ऐसे बहुत सारे मतलब अलग अलग हैं, कैसे नेशनलिस्ट कैसे इस्तेमाल करते हैं।
हम्म।
और कुछ मेरे कुछ मेरे हिसाब से जैसे आपका जो टाइम पीरियड का भी बहुत वैल्यू रखता है, जैसे nationalist school of Indian history writing शुरू हुआ एज ए रिस्पॉन्स कि जो लिख रहे थे, जैसे उन जो इम्पीरियलिस्ट स्कूल था उसमें कहना था कि भाई india का भी कोई देश नहीं था, मतलब ऐसे ही चार पांच जैसे फेमस विंस्टन चर्चिल का कोट है कि इक्वेटर जैसे एक कंट्री है, वैसे ही अगर इक्वेटर को हम कंट्री मानते हैं समझ लो india को भी कंट्री मानते हैं, तो ऐसे ही पैराफ्रेज कर रहा हूँ मैं, लेकिन ऐसा कोट था।
हम्म। हम्म हम्म।
तो उनके हिसाब से ये था कि डेवलप्ड सोसाइटी कभी नहीं रही है। तो नेशनलिस्ट स्कूल का रिस्पॉन्स था, उन्होंने दिखाया कि भाई देखो ऐसी नहीं है, ऐसा नहीं है। उसमें कुछ चीज़ें आप कह सकते हो कि भाई गलत थी मेरे हिसाब से, जैसे एग्जाम्पल था एंशिएंट इंडियन democracy वाला, वो मेरे हिसाब से वो एविडेंस हमको वैसे नहीं मिलते।
चलो वहीं से शुरू कर लेते हैं, थोड़ा सिटीज़ पे बाद में आते हैं।
हम्म।
पहले ये जो एंशिएंट इंडियन जो democracy का एग्जांपल दिया जाता है कि यहाँ पे तो बेसिकली जो मदर ऑफ ऑल डेमोक्रेसीज है वो बोला जाता है कि एथेनियन जो democracy थी, रिपब्लिक्स थी, उसमें ग्रीक में वो था। लेकिन यहाँ पे जो एग्जांपल दिया जाता है कि यहाँ पे भी जनपद थे और वहाँ पे भी ये रिप्रेजेंटेटिव काइंड ऑफ, कुछ ज़्यादा नहीं लेकिन रिप्रेजेंटेटिव democracy कुछ हद तक थी। तो ये कितनी सच्चाई है कि जो democracy रिपब्लिक्स जो आज के आइडिया है, ऑफ कोर्स वेरी डिफरेंट है वो, लेकिन उस हिसाब से अगर देखा जाए, कंपेयर किया जाए ग्रीस में जो democracy है और जो भारत में उस समय की है, तो उसमें कितना अंतर है?
तो जैसे जो वेस्ट क्लासिकल वेस्टर्न स्कॉलर्स हैं उन्होंने रफली एस्टिमेट करा है कि जो ग्रीक एथेनियन एथेंस की पॉपुलेशन थी वो लगभग थी ढाई लाख के करीब।
हम्म।
ढाई लाख में जो मेल सिटीजन्स थे उनको ही अधिकार था वोट देने का, और वो थे लगभग वन फोर्थ पॉपुलेशन, लगभग साठ हज़ार के करीब।
हम्म।
तो पॉपुलेशन का वन फोर्थ हिस्सा आपका जो डिसीजंस हैं गवर्नमेंट के वो सारे बना रहा है। फिर वहाँ पे एक असेंबली होती थी, उसका नाम उसको कहते थे बुले। अब उसमें क्या होता था कि पाँच सौ सीट रहती थी और और उसमें जो 500 सीट्स हैं वो लॉट के सहारे, मतलब लॉटरी के सहारे वो भरते थे सीट। तो जितने आपके साठ हज़ार सिटीजन्स हैं उसको कभी ना कभी लॉटरी के हिसाब से उस 500 में आएगा वो कभी, और 500 जो असेंबली है वो 500 सीट्स की वो डिसीजंस लेगी मेनली। तो इस तरह से हम ये देख रहे हैं कि वन फोर्थ जो पॉपुलेशन है वो सारा का सारा मेन डिसीजन मेकिंग कर रही है। अब आप इंडियन केस में आ जाइए, तो इंडियन केस में हमको गण और संघ ये दो टर्म इस्तेमाल होती हैं रिपब्लिक्स के लिए। अच्छा, दूसरी चीज़ है कि जैसे लोग समझते हैं कि भाई उस जो सिक्स सेंचुरी बीसी का पीरियड है उस समय हमको ये पहली बार देखने को मिलती है, तो ऐसा नहीं है। जो वैदिक टेक्स्ट हैं उसमें भी आता है मेंशन गण और संघ का, लेकिन उस समय का जो गण और संघ थे वो समझ लीजिए, आप समझ लीजिए एक तरह की वॉर बैंड्स था, एक तरफ से दूसरी तरफ मूव कर रहे हैं, कोई फिक्स्ड एरिया पे रूल नहीं कर रहे हैं। लेकिन सिक्स सेंचुरी में हमको देखते हैं कि एक फिक्स्ड एरिया में ये रूल कर रहे हैं। और गण संघ की खासियत ये थी कि जो क्षत्रिय थे उनसे एसोसिएटेड थी।
और जितने हमारे पास एविडेंस हैं उसके हिसाब से आप जो interpretation है वो ये है कि यहाँ के जो गणसंघ थे उसमें क्षत्रियों का रोल बहुत था। क्षत्रिय लगभग सारे के सारे जो लैंड थे वो ओन करते थे।
हम्म।
तो बेसिक डिफरेंशिएशन क्षत्रिय और नॉन क्षत्रिय क्लासेस में था। और उसमें भी जो लैंड में जो काम करते थे वो क्षत्रिय खुद नहीं करते थे। एक कैटेगरी थी दास कर कम्मकार, दास कर्मकार, वेज लेबरर्स समझ लीजिए। वेज लेबरर्स ये काम करते थे और क्षत्रिय लैंड ओन कर रहे हैं। और इंडिविजुअल प्राइवेट ओनरशिप का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। एक क्लैन है, क्षत्रिय क्लैन, और उस, उसका लैंड है पूरा का पूरा। उस लैंड में जितना आपकी उपजा है, अगर मतलब अनाज जितना भी उपजा है उसको इक्वली शेयर होगा वो सब में। और जो डिसीजन मेकिंग जो होती थी वो क्षत्रिय पूरे जनपद में एक जो क्षत्रिय फैमिली है जितनी, उसका हेड वो डिसीजन मेकिंग में होगा। और सारी फैमिली नहीं, कुछ कुछ रॉयल फैमिलीज, राजकुल एक टर्म इस्तेमाल होती है, तो राजकुल के जितने भी फैमिलीज हैं उनका मेल हेड वो डिसीजन मेकिंग में आएगा।
हम्म।
तो अगर ऐसे आप कैलकुलेट करें तो वन फोर्थ तो है नहीं है। तो उस हिसाब से आप कह सकते हैं क्वाजाई रिपब्लिक, और मेरे हिसाब से ऑलिगार्की टर्म ज़्यादा अच्छी रहेगी।
हम्म।
तो ऑलिगार्कीज थी, लेकिन एक ये बात है कि जो बाकी सारा जो इंडियन उसमें मोनार्कियल सेटअप था ना, उससे बहुत अलग थी। जैसे एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है ललित ललित विस्तर, उसमें क्या है, उसमें मज़े लेते हैं ये जो वृज्जी रिपब्लिक थी उसका, कि उनकी जो कैपिटल थी उसका नाम था वैशाली।
हम्म। हम्म।
तो उसमें मतलब
तो ये बिहार के नॉर्दर्न बिहार गंगा से ऊपर।
नॉर्दर्न बिहार नॉर्दर्न बिहार में गंगा से ऊपर।
हम्म।
तो वैशाली में कहते हैं कि वो जो टेक्स्ट है उसमें मेंशन है कि भाई वहाँ पे क्या है ना, वहाँ पे राज राजों से भरी पड़ी है वो वैशाली जो है, जिसको पूछो वो कहता है मैं राजा हूँ, मैं राजा हूँ।
हम्म। हम्म।
तो उनके हिसाब से ये बड़ा फनी कॉन्सेप्ट था कि भाई जो जैसे बाकी सारे जगह में तो राजतांत्रिक व्यवस्था है, एक राजा है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो डिसीजन मेकिंग है वो एक कलेक्टिव बॉडी ले रही है, एक बंदा नहीं है, ज़्यादा है, लेकिन उत, उस लेवल पे डिस्ट्रीब्यूटिव नहीं है जितना एथेंस में था।
हम्म। हम्म।
तो ये डिफरेंस तो है।
हम्म। तो अभी आते हैं रिपब्लिक जो सेकंड urbanisation है, क्योंकि first Indus valley civilization Harappa civilization को माना जाता है। तो ये जो पहली जो शहर थे भारत के, वो सरस्वती सिंधु के बीच में पाए जाते हैं ज़्यादातर। हालांकि इधर उधर भी मिले हैं, गुजरात में भी मिला है, ऊपर भी मिले हैं। फिर शिफ्ट होता है, जो एक interpretation शायद कह सकते हैं कि वहाँ पे सूखा पड़ गया, नदी भी सूखने लगी, और जो गंगा थी वो ज़्यादा प्रोमिनेंट प्रोमिनेंट रिवर सिस्टम जो उभर के आया, एंड that Ganga plain.
तो उसके बाद शिफ्ट होता है, पॉपुलेशन भी बोला जाता है कि शिफ्ट हुआ, क्योंकि वो कल्चर और जो गंगा के पास जो शहर बनने शुरू हुए या सेटलमेंट्स आए उसमें कहीं ना कहीं कुछ कुछ सिमिलरिटीज़ मिलती हैं। तो ऐसा interpretation है कि वहाँ से लोग शायद पलायन करके इधर शिफ्ट हुए होंगे। तो ये रिवर के जो गंगा रिवर के पास जो शहर बने उसको सेकेंड urbanisation का फेस है। तो इसका क्या कारण था? एक interpretation तो ये है, बट दूसरा और क्या क्या कारण हो सकते हैं जो बोल सकते हैं?
देखिए, एक तो जो एकेडमिक सर्कल्स में तो जो है वो आर्यन माइग्रेशन वो है कि जो Indo Euro Indo Aryan speakers हैं उन्होंने माइग्रेट करा इस रीजन में और उस वो उनका माइग्रेशन धीरे धीरे पहले उनका जो सप्त सिंधु का एरिया था उससे फिर अब वो ये गंगा दोआब के एरिया में आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक ये बेसिकली मेरे हिसाब से तो दो ही डेफिनेशन, दो इंटरप्रिटेशंस हैं, दो ब्रॉड स्कूल्स हैं। पहला ये कहता है कि भाई जो फर्स्ट urbanisation जब वहाँ पे जो रिवर ड्राई अप होना शुरू हुई जियोग्राफिकल कंडीशंस के कारण, जो वो एरिया था पूरा सप्त सिंधु हड़प्पन सिविलाइजेशन का, तो हड़प्पन सिविलाइजेशन का पहली बात तो एक्सटेंट आप देखिए बहुत ज़्यादा था, तेरह लाख स्क्वायर किलोमीटर का।
हम्म।
शुरुआत मतलब वेस्ट में ईस्टर्न अफगानिस्तान से लेके वेस्टर्न यूपी, ऊपर जम्मू से लेके नॉर्दर्न महाराष्ट्र, तो इतन हाँ मतलब इतना लगभग है।
हम्म। हम्म। जो अभी मिला है। हम्म।
और इसमें भी जैसे पहले हमको, जैसे आप देखिए ना interpretation कैसे चेंज होती है, पहले आप अभी भी जैसे हम history मतलब एनसीईआरटी वगैरह में पढ़ते हैं कि जो इसका बेस है वो इंडस वैली के आसपास है, लेकिन जो आपके हरियाणा में जो फेमस साइट है रखीगढ़ी की, रखीगढ़ी का जो एक्सटेंट है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है।
हम्म। सबसे बड़ी और सबसे पुरानी भी हरियाणा में ही है, फतेहाबाद।
हाँ, तो एकदम से आप देख रहे हैं ना कि interpretation जो पुराना क्या था, पुराने के हिसाब से भाई मोहनजोदाड़ो, ये हड़प्पा, ये सब थी, लेकिन अब नए इंटरप्रिटेशंस के हिसाब से कि उसका जो बेस था वो ये हरियाणा पंजाब के आस पास था।
हम्म हड़प्पा।
तो नई interpretation तो ये है। तो मतलब एक तो interpretation आपकी ये होगी कि भाई जो ये जो पॉपुलेशन थी ये शिफ्ट होके अब धीरे धीरे मूव कर रही है ईस्टवर्ड।
हम्म।
और दूसरा interpretation ये है कि जो लोग थे आर्यन स्पीकर्स वो आए यहाँ पे और माइग्रेट होके फिर वो उन्होंने, क्योंकि जो इंडस बेसिन और ये आसपास का इलाका था वहाँ पे पॉपुलेशन सपोर्ट करने के लिए क्योंकि क्लाइमेट बदल रहा था तो वो था नहीं, तो इसीलिए उन्होंने यहाँ पे एस्टेब्लिश करना शुरू करा।
हम्म।
तो ये बेसिकली दो ब्रॉड स्कूल्स हैं।
हम्म।
आप अगर history बुक्स पढ़ेंगे जितनी भी, उसमें आर्यन माइग्रेशन के बारे में ही पढ़ते हैं।
तो इन सिटीज़ का, जैसे गंगा के किनारे जो शहर बसे उनमें कौन कौन से प्रोमिनेंट सिटीज़ रहे होंगे?
तो जैसे जो हमारे पास सोर्सेज हैं तो इसमें बेसिकली दो तरीके के सोर्स मिल रहे हैं। एक तो टेक्सचुअल सोर्सेज हैं, टेक्सचुअल सोर्सेज में वो टेक्स्ट्स हैं, और टेक्स्ट में भी बेसिकली बौद्ध और जैन ग्रंथ बहुत ज़्यादा डिटेल देते हैं हमको। और डिटेल देने का कारण यह है कि गौतम बुद्ध का पीरियड लगभग यही है सिक्स सेंचुरी का पीरियड। तो जिस पीरियड में गौतम बुद्ध एग्जिस्ट करते थे, उस पीरियड के बारे में ज़ाहिर सी बात है जो बौद्ध ग्रंथ हैं बहुत लिखेंगे। फिर जो जैन ग्रंथ हैं, महावीर का भी लगभग यही पीरियड था। तो जैन और महावीर और गौतम बुद्ध कंटेम्प्रेरी थे तो जैन ग्रंथ भी लिख रहे हैं। फिर उसके बाद आपके जो धर्म सूत्र है, वो भी इसी पीरियड में लगभग कंपोज हुए थे।
हम्म।
फिर साथ में पाणिनि फिफ्थ सेंचुरी बीसी में इन्होंने अपनी अष्टाध्यायी लिखी। तो ये सब एविडेंस हमको देखने को मिलते हैं। और जैन पर्टिकुलरली बुद्धिस्ट सोर्सेज में एक जो अर्लीस्ट बुद्धिस्ट सोर्सेज हैं, उसमें एक ग्रुप ऑफ़ टेक्स्ट है जिसको कहते हैं त्रिपिटक या तिपिटक।
हम्म।
पिटक मतलब बास्केट और त्रि मतलब तीन। तो तीन पिट त्रिपिटक में तीन बुक्स आती हैं लगभग। एक होती है विनय। विनय में आपका बेसिकली जो बौद्ध संघ था, उसके क्या क्या रूल होंगे भिक्षु और भिक्षुणियों के लिए, उसमें उसमें डिस्कस करते हैं। फिर आता है सुत्त पिटक। सुत्त पिटक में जो गौतम बुद्ध की कहा, जो उन्होंने कहा क्या क्या कहा, उनके वचन है, वो कर रखा है। और अभिधम्म पिटक है जिसमें फिलोसॉफिकल इंक्वायरीज वगैरह है।
हम्म।
तो जो इस पीरियड, जो सिक्स सेंचुरी urbanisation का पीरियड है, सेकंड urbanisation का, उसमें बेसिकली हमारे लिए इंपॉर्टेंट है सुत्त पिटक।
हम्म।
और सुत्त पिटक में एक सब बुक है इसकी जिसको कहते हैं अंगुत्तर निकाय।
हम्म।
तो अंगुत्तर निकाय में एक टर्म आती है सोलह महाजनपद, सिक्सटीन महाजनपद, सोलह महाजनपद।
जो हमको बहुत सुनने को मिलता है।
हाँ, और ये सोलह महाजनपद की वो लिस्ट देते हैं। तो जैसे ये अंगुत्तर निकाय में, क्योंकि बाकी सोर्सेज में थोड़ी बहुत अलग अलग है, तो उसमें भी interpretation अच्छी हैं। जैसे सोलह महाजनपद शुरू होते हैं आपके, सबसे पहले नॉर्थ से शुरू करते हैं। तो नॉर्थ में है गंधार आ गया। गंधार, बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होती है गंधार और कांधार में आज का।
हम्म हम्म।
तो पुराना जो एंशिएंट गंधार था उसका कोर इलाका था आज का रावलपिंडी और पेशावर, ये कोर इलाका था। कैपिटल थी तक्षशिला, जिसे आज टैक्सिला टैक्सिला करते। फिर काम्बोज, ये दूसरा महाजनपद है।
हम्म।
काम्बोज के बारे में दिक्कत यह है कि काम्बोज की एग्जैक्ट लोकेशन हमको पता नहीं है। बड़ी जो कश्मीर का इलाका है राजौरी या फिर हज़ारा डिस्ट्रिक्ट है पाकिस्तान की, उनको भी इंक्लूड करते हैं।
हम्म।
तो काम्बोज के बारे में हमारे पास इंफॉर्मेशन बहुत कम है। फिर आप नीचे आ जाइए तो सबसे पहले आगे कुरु, कुरु का मेंशन बहुत ज़्यादा है आपका जो महाभारत का इलाका है, यही इलाका है। तो कुरु की कैपिटल इस समय इंद्रप्रस्थ थी। बुद्धिस्ट सोर्सेज में इंद्रपत इंद्रपत बोलते हैं। आ, ये लगभग Delhi के आसपास का जो इलाका है वो। फिर लगभग साउथ ईस्ट में, साउथ वेस्ट में सॉरी, जयपुर के आसपास, जयपुर, अल्प अलवर, भारतपुर का जो एरिया है, वहाँ पे आपका था महाजनपद वत्स मत्स्य।
हम्म।
अब मत्स्य की कैपिटल थी विराटनगर। और, और जैसे ये कुरु हो गया, वत्स, ये मत्स्य हो गया, ये सब इस पीरियड में ना जो बुद्ध का पीरियड है उसमें इतने पावरफुल नहीं थे, तो इसका रेफरेंस बहुत कम मिलता है। फिर आप ईस्ट में चले जाइए तो पांचाल, पांचाल आपका शुरू होता है जो फुट हिल्स ऑफ हिमालय से लेके चंबल नदी तक को टच करता था, और इसकी गंगा नदी इसके बीच से बहती थी। तो उत्तर पांचाल और दक्षिण पांचाल है। तो उत्तर पांचाल की कैपिटल थी अहिछत्र, जो आज का आपका बरेली है। फिर आप जो दक्षिण पांचाल है, दक्षिण पांचाल की कैपिटल का नाम था आपका काम्पिल्य, फर्रुखाबाद का जो इलाका है वो। अब जब आप जितना हम ईस्टवर्ड जा रहे हैं ना, उस उसमें फिर जो पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस है वो बढ़ती जा रही है। फिर जैसे आपका कोसल, कोसल भगवान राम का जो इलाका, आज का अवध जो है वो, कोसल के बारे में बोलते हैं कि कोसल के जैसे पांचाल का था कि दो दो हिस्सों में डिवाइड होता था, उस इसका भी यही था लगभग कि जो सरयू नदी है वो दो हिस्सों में डिवाइड कर रही है, उत्तर कोसल दक्षिण कोसल। उत्तर कोसल की राजधानी है श्रावस्ती और दक्षिण कोसल की राज, राजधानी है कुशावटी। और कोसल जो है ये भगवान बुद्ध का जो पीरियड है उसमें बहुत ज़्यादा पावरफुल स्टेट है। और कोसल से पहले जो पावरफुल स्टेट थी उसका नाम था काशी, और इस पीरियड में कोसल ने काशी पे कब्जा कर रखा है। काशी भी एक महाजनपद है, वाराणसी इसकी वो है कैपिटल। फिर उसके बाद आप आ जाइए ये जो आज का कौशाम्बी और इलाहाबाद का इलाका है, वहाँ पे जो महाजनपद था उसका नाम था वत्स, कैपिटल थी कौशाम्बी। फिर जो बुंदेलखंड का इलाका है आपका, उसका नाम था चेदी, कैपिटल थी सुक्तिमती। फिर स्पेशली सदन उस इलाके में हम जाते हैं ना, तो जो मालवा का इलाका है वहाँ पे थी अवंती। अब जैसे अवंती के बाद जो एक कैपिटल आती है उसका नाम है अश, अश्मक या अश्वक।
हम्म।
अश्मक और या अश, इसके साथ दिक्कत यह है ना, हमारे पास दो सोर्सेज हैं दो तरह के, और हमको दोनों डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन देते हैं। आप बौद्ध सोर्सेज देखेंगे तो बौद्ध सोर्सेज के हिसाब से गोदावरी के तट पे बसा था ये इलाका अश्मक का। लेकिन अगर आप जो पुराण है, पुराण इसको नॉर्थ वेस्ट में लोकेशन देते हैं।
अच्छा।
फिर जो आपके ग्रीक सोर्सेज है, ग्रीक सोर्सेज एक मेंशन करते हैं से स्टेट का नाम एस्केनॉय करके, तो हिस्टोरी, और वो भी स्वात वैली के आसपास लोकेटेड है। तो हमको अलग अलग लोकेशन, अब कौटिल्य में देखें, कौटिल्य कहते हैं वो महाराष्ट्र के आसपास थी, तो लोकेशन अश्मक की बहुत ही कंफ्यूजिंग है। आ, फिर अब हम ऊपर नॉर्थ में ये जो यूपी बिहार का इलाका है, तो बेसिकली Magadh, Magadh जो है इस समय इस समय इतना पावरफुल नहीं है जो गौतम बुद्ध का पीरियड है। Magadh के नॉर्थ में गंगा बॉर्डर है, नॉर्थ में आती है वृज्जी। वृज्जी इस समय गण गणसंघ है। और गणसंघ बेसिकली दो तरह के होते थे। जो वृज्जियों का गणसंघ है उसमें लगभग आठ से नौ क्षत्रिय क्लैन रूल कर रही हैं। इनकी कॉमन कैपिटल अलग अलग कैपिटल थी, लेकिन मेन कैपिटल वैशाली थी। और वैशाली कैपिटल एक लिच्छवी गणसंघ था, जो कि वृज्जी जो ब्रॉडर गणसंघ है उसका पार्ट था। तो वो आ, मतलब वैशाली उनकी कैपिटल है। फिर जो भागलपुर का इलाका है चंपारण का, वहाँ पे आपका अंग ये है। तो लगभग शायद से सोलह नहीं हुए होंगे, और लेकिन ये है लगभग बेसिक ब्रॉड। गौतम बुद्ध के समय में चार महाजनपद जो हैं वो बेसिकली राइवलरी चल रही है उनमें, अवंती, वत्स, कोसल, Magadh, चार हाँ नेबर्स हैं।
ऑल नेबर्स।
तो ये लगभग लगभग हमको देखने को मिलता है। और अब जैसे बात करेंगे हम लिस्ट्स की, तो पुराणों में जैन और बुद्धिस्ट सोर्सेज में जो मल्ल मल्ल भी एक तरह का गणसंघ था, और वृज्जी जिसे जो नॉर्दर्न बिहार में रहते हैं, तो उन वो दोनों इंक्लूडेड हैं। लेकिन आप पुराणों में जाएंगे तो उन्होंने हटा रखे हैं, उसमें नहीं मिलते। तो उसमें कुछ स्कॉलर्स का ये कहना है कि जो ये क्षत्रिय गणसंघ थे वहाँ पे जो ऑर्थोडॉक्स रिलीजन था, वैदिक रिलीजन था, उसमें ज़्यादा मतलब उन उस, उसको पेटर्नाइज नहीं करा जाता था, तो इसीलिए जो पुराण थे उन्होंने हटा दिए, लिस्ट में हटा दिए। तो ये आर्ग्यूमेंट है, लेकिन अब ये interpretation से आप वेरीफाई तो कर नहीं सकते जो ऑथर्स हैं पुराणों से कि भाई ये आपने हटाने का कारण क्या था।
हम्म।
तो एक ये interpretation है।
ठीक है, तो ये एक ले ऑफ द लैंड हो गया। इसके बाद जो कहानी शुरू होती है, इनके आपस में चल रही है रिवलरी, उसके बाद Magadh का एक राइज होता है, वो उसकी कहानी क्या है, पहले कौन और उसका कारण क्या है, क्या जो ये शहर बन रहे थे नए नए, इनसे पावर भी जनरेट हो रही थी, रिसोर्सेज भी आ रहे थे लोगों के पास, और क्योंकि Magadh Magadh का ही क्यों तारा बुलंद हुआ उस हिसाब से?
हम्म। देखिए, Magadh की history शुरुआत होती है तो जैसे हिस्ट मतलब इसमें भी आपको अलग अलग सोर्सेज अलग अलग कहानी बताते हैं। सबसे जो मेन हमारे लिए पर्सन है इस पीरियड के, वो बिंबिसार हैं, Magadh के राजा थे।
हम्म।
तो Magadh के राजा बिंबिसार की दो कहानियाँ मिलती हैं पुराणों के अनुसार। पुराने समय में जब काशी पावरफुल था तो काशी ने Magadh पे कब्जा कर रखा था, और Magadh की जो इससे पहले की डायनेस्टी थी उसको हटा के एक नई डायनेस्टी इंस्टॉल करी, और उसकी जो फिफ्थ किंग थे वो बिंबिसार थे।
अच्छा।
तो शिशुनाग डायनेस्टी कहते हैं इसको, ये पुराणों के हिसाब से।
अच्छा।
अब बौद्ध ग्रंथों में आप चले जाएंगे तो बौद्ध ग्रंथ ये वाली स्टोरी हमको नहीं देते।
जो बिंबिसार के पिता हैं उसका न, उनका नाम हमको नहीं मिलता, लेकिन वो सेनिय सेनिय कहते हैं। तो एक इंटरप्रिटेशन ये है कि वो पहले मिलिट्री कमांडर थे, बाद में उन्होंने एक अपनी नई डायनेस्टी इस्टेब्लिश करी जिसका पहले राजा जो थे वो बिंबिसार हुए, हरियंक डायनेस्टी जिनको कहते हैं। तो ये दो इंटरप्रिटेशन देखने को मिलता है। बिंबिसार का जो रीजन है, Magadh का रीजन, वो है आपका पटना और गया का इलाका। अब बिंबिसार की स्टोरी ये है, जैसे जो बुद्ध सो, बुद्ध सोर्सेस के हिसाब से, कि जो अंग का इलाका है, जो उसको Magadh का ईस्टर्न नेबर है, उसने बिंबिसार के पिताजी को हराया था एक बार। तो सबसे पहले बिंबिसार क्या करते हैं कि अंग कॉन्क्वेस्ट कॉन्कर करते हैं। उसके बाद वो दो शादियां करते हैं जो बाद में जाके बहुत, जैसे बुद्धिस्ट सोर्सेज में कहते हैं कि उनकी 500 के करीब रा, रानियां थीं।
हम्म।
500 रानियां तो होंगी नहीं, ये एक एग्जैजरेशन है कि बहुत ज़्यादा रानियां थीं, लेकिन दो प्रोमिनेंट रानियां थीं। एक रानी जो थी वो कोसल की बहन, कोसल के राजा प्रसन्नजीत थे इस समय, और उन उनकी बहन कोसल देवी ने की शादी हुई थी। और दूसरी जो नॉर्दर्न नेबर है Magadh का, वृज्जी, वृज्जी रिपब्लिक, उस उस उसकी जो बेटी है, जो राजा है, मतलब मेन जो गणसंघ के जो
लिच्छवी के।
लिच्छवी के, उनसे शादी हुई है।
हम्म।
तो अच्छा, ये जो मैरिजेस हैं, मैरिजेस का आप खुद मतलब अपना interpretation देखना चाहें तो बहुत ही ज़्यादा वो सिंपल लगता है कि जैसे भाई आप मैट्रिमोनियल अलायंस करने के बाद आपका मेन ये रहता है कि भाई एक फ्रेंडली रिलेशंस हो जाएंगे, तो आप एक्सपेंड, जैसे अब अंग को, अंग की कॉन्क्वेस्ट के बाद जो नेबर्स हैं उसमें रहेगा ना कि भाई अब हमारे तरफ कब्जा करना शुरू, मतलब अटैक करना शुरू कर देंगे।
हम्म।
तो बिंबिसार की एक पॉलिसी आप ये कह सकते हैं कि मैट्रिमोनियल रिलेशन अपने जो वेस्टर्न नेबर है और नॉर्दर्न नेबर है उससे करने का कारण ये था कि अब उन उन पे एनजाइटी ना रहे कम से कम। और दूसरा, Magadh का वैसे भी रिसोर्सेज बहुत हैं Magadh के पास। Magadh का जो सदर्न इलाका है वहाँ पे फॉरेस्ट्स हैं, और इस समय का जो वॉरफेयर है उसमें जो वॉर एलिफेंट्स हैं उनका बहुत रोल है। तो जो सदर्न जो फॉरेस्ट्स फॉरेस्ट्स हैं, जंगल हैं, वहाँ से हाथी मिल सकते हैं उनको। फिर जो Magadh का इलाका है वहाँ पे हमको दिखता है वहाँ पे आयरन रिच माइंस हैं, तो वहाँ से जो आयरन ले सकते हैं। अच्छा, दूसरा एक Magadh के राइज में कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं, जैसे बेसिकली जो Marxist हिस्टोरियंस हैं, उनका ये कहना है कि Magadh में ऑर्थोडॉक्स रिलीजन्स का इतना इन्फ्लुएंस नहीं था। अब मेरे हिसाब से भाई ऑर्थोडॉक्स रिलीजन का इन्फ्लुएंस ना होने का के कारण राइज होना समझ नहीं आता, क्योंकि आप गुप्ता पीरियड में चले जाएं तो गुप्ता पीरियड में भाई वो ऑर्थोडॉक्सी का गढ़ था, गुप्ता एम्पायर जो था, वहाँ के राजा आपके समुद्रगुप्त प्राउडली क्लेम कर रहे हैं कि भाई मैंने अश्वमेध यज्ञ करवाया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अश्वमेध यज्ञ, इससे बड़ी ऑर्थोडॉक्सी का पेटर्न कोई हो नहीं सकता। तो गुप्तों का तो राइज हो गया, वो ऑर्थोडॉक्स को पेट ऑर्थोडॉक्सी ऑर्थोडॉक्स रिलीजन को पेटर्नाइज कर रहे थे। तो यहाँ पे मेरे को समझ नहीं आता कि कैसे हम ये कह सकते हैं कि ये अन ऑर्थोडॉक्स रिलीजन्स को पेट्रनाइज नहीं कर रहे हैं, इसी के कारण इनका ग्रोथ हुआ है। तो बेसिकली आपको वो एक कॉमन ट्रोप है साइंटिफिक टेम्पर, सुपर सुपरस्टिशन में विश्वास नहीं करना, ये सब।
हम्म।
तो वो ऑर्थोडॉक्सी को उससे जोड़ा गया है कि सुपरस्टिशन था तो ये नहीं थे तो इसलिए ग्रोथ हो गई।
हम्म।
तो बेसिक ये है कि मतलब बिंबिसार के बाद से हम देखते हैं कि धीरे धीरे ग्रोथ शुरू हुई। अजात शत्रु जो बेटे थे, अजात शत्रु के साथ दिक्कत वो वो थे आपके बिंबिसार, और बिंबिसार की जो वृज्जी की जो रानी थी उसके बेटे थे।
अच्छा।
और जैसे ही अजात शत्रु अजात शत्रु के बारे में ये है कि दो स्टोरीज आती हैं। पहली स्टोरीज तो जैन सोर्सेज में ये है कि बिंबिसार बहुत प्यार करते थे अपने बेटे से, लेकिन बाद में वो बेटे को राजा बनने की बहुत इच्छा हो गई तो उसने अपने पिताजी को बंद कर दिया जेल में।
हम्म। हम्म।
अब जैन सोर्सेज ये कहते हैं कि भाई वो उन्होंने सुसाइड करा, और बुद्धिस्ट सोर्सेज ये कह रहे हैं कि वो मतलब खुद ही मतलब मर गए, सुसाइड नहीं हुआ था। तो ये अलग अलग स्टोरी मिलती है। अजात शत्रु जैसे ही वो मतलब
लेकिन जैसे अजातशत्रु पे आते हैं, लेकिन जो बिंबिसार हैं उन्होंने क्या एक्सपेंड किया Magadh को या उतना ही था वो?
अंग कॉन्क्वेस्ट हुई ना,
अंग कंक्वेस्ट हो गया, उसके बाद अ, ये बस दो मैट्रिमोनियल अलायंस थे, एक नॉर्थ में एक वेस्ट में।
बस वेस्टर्न नेबर है उसका कॉन्क्वेस्ट हो गया।
हाँ। ठीक है।
तो अब जैसे ही आपका अजात शत्रु आते हैं तो जब बिंबिसार मरते हैं ना, तो उसके दुख में जो कोसल देवी है उनकी रानी, जो को, कोसल के राजा प्रसेनजीत की बहन है, वो भी सुसाइड कर लेती हैं या मर जाती हैं।
हम्म।
तो जो कोसल के राजा प्रसेनजीत हैं उनका वो उनका ये मानना है कि भाई अजात शत्रु की वजह से मेरी जो बहन है वो मरी है, तो वॉर शुरू हो जाती है दोनों के बीच में। और मगधन आर्मी इस समय बहुत पावरफुल है, और वो क्या करती है कि जो दक्षिण कोसल का इलाका है पूरा का पूरा, काशी और दक्षिण कोसल का इलाका पूरा का पूरा कब्जा कर लेती है। अब इसमें हमारे बुद्धिस्ट सोर्सेज में मेंशन आता है कि भाई जो अजात शत्रु थे इस समय बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो गए थे। तो एक बार एम्बुश करा ये जो कोसल आर्मीज थी उन्होंने, और अजात शत्रु को ही पकड़ लेते हैं।
हम्म।
Magadh का राजा अजात शत्रु कोसलन आर्मी ने पकड़ लिया है। तो इसके कारण क्या हुआ कि वापस उसमें प्रसन्नजीत दो चीज़ कर सकते थे, या तो भाई इनको मार सकते थे बिंबिसार को, अजातशत्रु को, लेकिन मारने का नुकसान ये होता है कि भाई Magadh Magadh से राइवलरी जो थी वो ख़त्म नहीं होती, अजातशत्रु के बाद कोई और आता।
हम्म।
तो एक आप कह सकते हैं अच्छा डिसीजन ये लिया उन्होंने, कोसल के राजा प्रसन्नजीत ने। उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारी, मैं अपनी जो बेटी है उससे शादी करते देता हूँ तुम्हारी। तो शादी करने से कोसल और Magadh का रिलेशन अच्छे हो गए फिर से।
हम्म।
और साथ में अजातशत्रु के समय हम देखते हैं कि जो मेन अजातशत्रु के पीरियड जो था उसमें मेन जो वॉर हुई थी वो हुई थी ऊपर जो नॉर्दर्न नेबर है उससे। और एक तरह से आप ये भी कह सकते हैं कि अजातशत्रु का एक ननिहाल था वो, और उसी से लड़ाई शुरू हुई।
हम्म हम्म।
और जैन सोर्सेज के हिसाब से लगभग 16 साल तक चली थी लड़ाई वृज्जि के साथ।
वृज्जि के साथ।
और जैसे जो गणसंघ का जो इस समय का जो माहौल है ना, वो हम ये देखते हैं कि गणसंघ इस समय डिक्लाइन पे है। उसका कारण मेन ये था कि जैसे जो बुद्धिस्ट सोर्सेज हम जब पढ़ते हैं तो हम ये देखते हैं कि जैसे बिंबिसार के बारे में बुद्धिस्ट सोर्सेज मेंशन करते हैं कि वो अस्सी हज़ार जो गामिका, ग्रामिका मतलब विलेज सुप्रिटेंडेंट्स के साथ असेंबली कर रहे हैं।
हम्म।
तो जिससे हमको ये पता लगता है कि भाई बहुत ज़्यादा विलेजेस थी Magadh में। विलेजेस थी तो मतलब जाहिर सी बात है फार्म लैंड होंगे, फार्म लैंड होंगे तो बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज होंगे।
हम्म।
और ये सब आपका जो बुद्धिस्ट सोर्सेज हैं उसमें जब बहुत सारे गांव मेंशन कर रखे हैं Magadh के, लेकिन जब वैशाली की बात आती है तो बहुत कम गांव हैं मेंशन। और तो उससे हमको ये देखने को मिलता है कि रिसोर्स गैप है दोनों में। जो जो मोनार्कीज हैं स्पेशली Magadh खासकर, वहाँ पे रिसोर्स बहुत ज़्यादा है, लिच्छवीज और जो रिपब्लिक्स हैं उसके पास कम नहीं, कम है। और दूसरा क्या है कि जो छोटी छोटी रिपब्लिक्स हैं वो पहले ही जो बड़ी बड़ी आपकी मोनार्कीज थी उन्होंने कब्जा कर रखा था। जैसे जो शाक्य, गौतम बुद्ध का जो किंगडम थी वो शाक्य थे। गौतम बुद्ध के बारे में दो उनके लिए इस्तेमाल होता है, शाक्य मुनि और शाक्य सिंह, सेज ऑफ द शाक्याज और लायन ऑफ द शाक्याज। जैसे बुद्धिस्ट टेक्स्ट पढ़ेंगे आप तो गौतम बुद्ध बहुत कम लिखते हैं, शाक्य मुनि या शाक्य सिंह। तो शाक्यों का ये था कि वो भी गणसंघ थे, लेकिन गौतम बुद्ध के समय कोसल का लगभग इन्फ्लुएंस था, कब्जा ही थे एक तरह से था।
हम्म।
बाद में कोसल ख़त्म ही कर देता है शाक्यों को। तो ये लगभग आप समझ लीजिए कि डिक्लाइन हो रहा था गणसंघों का, और गणसंघों ने भी समझ रखा था कि भाई डिक्लाइन हो रहा है, तो एक तरह से एक बड़ी कॉन्फेडरेसी बनती है जिसमें लिच्छवी और ये वृज्जि जो हैं वो हेड हैं Magadh के खिलाफ। और ये वॉर सोलह साल तक लगभग चलती है, सोलह साल तक चलती है। उसमें फिर उसी उसी इसी पीरियड में पहली बार एक पाटलिपुत्र का एस्टेब्लिशमेंट होता है।
हम्म।
उससे पहले जो Magadh की राजधानी थी वो राजगृह थी।
हम्म।
पाटलिपुत्र इस समय कैपिटल नहीं बसी बनी है, वो एक तरह से फॉरवर्ड बेस है आप कह दीजिए, क्योंकि गंगा पे है, गंगा जो थी एकदम बाउंड्री है, तो वहाँ से अटैक करने का मतलब आसानी रहेगी। तो पाटलिपुत्र फॉरवर्ड बेस है और 16 साल तक चल रही है और एंड में जाके आप ये कह सकते हैं कि रिसोर्स कम होने के कारण मतलब कम होते हुए भी जो वृज्जीज थे उन्होंने मतलब लड़ाई बहुत अच्छी लड़ी। और एंड में जाके हमको हमको बुद्धिस्ट सोर्सेज से ये पता लगता है कि एक अजात शत्रु के मिनिस्टर थे जिनका नाम था वस्साकरा। वस्साकरा पा, ये पाली टर्म है तो अब संस्कृत में करेंगे तो वर्षाकर वर्षाकर मतलब रेन मेकर बड़ा अजीब सा नाम है।
हम्म।
तो वो जाते हैं और वो अपने स्पाइस को भेजते हैं। तो जो जितनी भी ये अलग अलग इनकी क्लैंस हैं वृज्जियों की, उसमें एक तरह से डिसयूनियन का वो बीज बो देते हैं, जिसमें जब अटैक करती है जब मगधन आर्मी एंड में तो वो अप, अपने चक्कर में पड़े पड़े हैं कि हम कैसे अपनी सेफ्टी अपने सिक्योर कर सकें। तो अजात शत्रु के मतलब एंड तक आते आते Magadh ने कॉन्क्वर कर लिया है आपका ये
नॉर्दर्न नॉर्थ ऑफ
पूरा फुटहिल मतलब हिमालयन फुटहिल तक पूरा कॉन्क्वेस्ट हो गई। अंग तो कॉन्कर कर ही लिया है पहले।
गंगा से ऊपर भी गंगा से नीचे भी।
तो एक बड़ा सा एरिया जो है Magadh के पास है। अब अजात शत्रु का जो फेट है वो लगभग सेम है। इन्होंने बिंबिसार के साथ जो हरकत करा तो इनके बेटों ने भी इनके साथ वही करते हैं, इनको जेल में बंद कर देते हैं।
हम्म।
तो जो ये पहली डायनेस्टी है इसमें चार और रूलर्स आते हैं। चार और रूलर्स के बाद बताते हैं कि जो मगधन जो लोग थे वो इतने परेशान हो गए थे, ये आपस में अपने बाप बेटे को मार रहा है।
हम्म।
उससे वो क्या करते हैं कि एक अमात्य है जो इस समय काशी पे, अमात्य मतलब मिनिस्टर, तो मिनिस्टर जो है वो काशी पे इस समय गवर्नर है वहाँ का, उसको बुलाते हैं, कहते हैं कि भैया आप राजा बनो, ये जो राजा हैं जो उससे पहले की डायनेस्टी है ये इनसे अब नहीं हो पाएगा।
मिनिस्टर हाँ।
तो हाँ, तो ये शिशुनाग आते हैं।
तुमसे ना हो पाएगा। अच्छा।
तो ये शिशुनाग नई डायनेस्टी शुरू होती है। और शिशुनाग का पीरियड इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इस पीरियड में अब एक जो मेन पावर है वो बच रखी है। जैसे शुरुआत जब हमने करी थी तो चार मेन थी राइवल्स, मतलब मेन पावर थी वत्स, अब ये कोसल वत्स, नहीं कोसल वत्स Magadh और अवंती।
हम्म। कौशल वत्स वृज्जि और हाँ।
अब
अवंती वाला ये वाला रीजन है जो अ, महाराष्ट्र से लेके ऊपर मालवा वाला मध्य प्रदेश।
नहीं मालवा का इलाका नौ, हाँ नर्मदा से ऊपर ही।
हम्म।
तो अच्छा ये अवंती के बारे में दो कैपिटल इसका, जैसे बुद्ध बुद्धिस्ट सोर्सेज है वो कहते हैं कि उज्जैनी, उज्जैन आज का वो कैपिटल है।
अच्छा।
पुराणिक सोर्सेज में आप चले जाओगे तो उनके हिसाब से माहिष्मती, और माहिष्मती की लोकेशन पे भी डिबेट है, तो तो अलग ही बात।
अच्छा।
तो ये दो मतलब हाँ वो तो नाम इस्तेमाल कर लिया उन्होंने।
बाहुबली में भी वही माहिष्मती वाला। हाँ।
तो अब क्या है कि कोसल पे कब्जा हो चुका है, ठीक है, तो
लेकिन ये माहिष्मती का कहाँ पे है? अ, जो डिबेट है वो किस किस एरिया पे है?
नर्मदा के ऊपर ही है इलाका, तो उसमें मेरे को नाम अभी याद नहीं है, लेकिन जो ट्रेडिशनली जो माहिष्मती आज भी बोलते हैं जो जगह है, वो आपका जो पुराणिक हिसाब से वो है।
हम्म। हाँ।
जो आज के स्कॉलर्स हैं वो कोई दूसरी जगह बताते हैं, मतलब वेस्ट में है शायद से।
अच्छा। हम्म।
तो जो आज का माहिष्मती जो ट्रेडिशन के हिसाब से जो आज के स्कॉलर्स हैं वो एक्सेप्ट नहीं करते, उनके हिसाब से थोड़ा वेस्टर्न थोड़ा आगे जाके।
हम्म।
तो अब क्या हम देख रहे हैं कि कोसल पे कब्जा कर लिया Magadh ने। अब शिशुनाग के टाइम पे ये जो अवंती है, अवंती क्या करता है कि वत्स को कॉन्कर कर लेता है। अब वत्स वत्स वाला एरिया लगभग आपका समझ लीजिए ये इलाहाबाद और कौशाम्बी का जो इलाका है वो अवंती लगभग यहाँ तक आ जाता है, तो एकदम बाउंड्री पे आ चुका है Magadh की।
हम्म।
तो अब ये दो मेन राइवलरीज चल रही हैं और ये मेन राइवलरी एंड होती है जाके शिशुनाग के पीरियड में।
अच्छा।
और आप एक तरह से ये भी कह सकते हैं कि जो मगधन लोग थे, इन्होंने जब जो पुरानी बिंबिसार की डायनेस्टी थी उसको हटाने का एक कारण ये भी था कि जो ये अजात शत्रु के बाद जो राजा आते हैं ना, उसमें इतना इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट ही चल रहा है कि अवंती का राइज इतना अच्छे से हो गया, क्योंकि भाई आपके वत्स से एकदम बगल में नेबरिंग स्टेट है, उसका कोई कब्जा कर ले रहा है आके, बफर जोन खत्म हो गया।
हम्म। बफर जोन खत्म। हम्म।
तो शिशुनाग का आना एक तरह से वो भाई इमरजेंसी का, का उनका था कि भाई कोई आके कुछ ना कुछ करो, और शिशुनाग ने आके कुछ करा। उनके पीरियड में हम देखते हैं कि जो ये रीजन है, पहली बात तो वो क्या करते हैं, सबसे पहले एक स्टेप लेते हैं कि जो कैपिटल है वो राजगृह से हटा के वैशाली कर देते। वैशाली करने का मेन कारण ये था, गंगा से ऊपर है तो आपको गंगा क्रॉस करनी पड़ेगी अगर अटैक करना है, तो ये होता है।
गंगा से ऊपर।
तो अब लेकिन और एंड में शिशुनाग के एंड में जाके अवंती के साथ लड़ाई होती है और अवंती पे कॉन्कर कॉन्कर हो जाता है।
अच्छा, उस उन्हीं के टाइम।
हाँ, उन्हीं के टाइम पे।
ओके।
तो at the end of the day आप कह सकते हैं कि बिंबिसार के बाद या अजातशत्रु बिंबिसार के बाद शिशुनाग जो थे वो Magadh के राइज में उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा।
लेकिन ये बताइए कि ये जो Magadh का जो राइज है उसके पास इतने रिसोर्सेज हैं, उसका क्या कारण है? उसका वो इतना पावरफुल क्यों है कि सब कोई या तो डर रहा है या फिर अगर अटैक भी कर रहा है तो खुद ही हार जा रहा है?
देखिए इसमें पहली बात तो जैसे जो है कि ये जो नॉर्दर्न इलाके हैं, वैशाली का कॉन्कर करने के बाद आपके पास इलाका कौन सा है, आपके पास है कोसल भी उन्होंने कब्जा कर लिया लगभग, अगर हम देखें लगभग, क्योंकि कोसल क्या है कि वो देखने में बुद्ध, गौतम बुद्ध के समय में हमको लगता है बहुत बड़ा इलाका है, काशी पे भी जीत रखा है, लेकिन इंटरनल राइवलीज वहाँ पे बहुत हैं, क्योंकि उन्होंने क्या है छोटे छोटे गण को कॉन्कर कर रखा है।
हम्म। हम्म।
अब छोटे छोटे गण को जब आपने कॉन्कर कर रखा है और आपकी जो आपके पास इतनी स्टेट अथॉरिटी नहीं है, तो छोटे छोटे राज्य जिनको जिनको आपने कॉन्कर कर रखा है वो रेबेलियन तो होगा वहाँ पे।
हम्म।
तो एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि अजात शत्रु के जीतने का कारण भी ये था कि जो कोसल था, कोसल ने दूसरे राज्यों पे कब्जा कर रखा है, लेकिन उसको अच्छे से अपने में इनकॉर्पोरेट नहीं कर पाया था।
हम्म।
तो Magadh ने जब ये इलाके कॉन्कर करे कोसल के, तो एक तो आप ये कह सकते हैं कि भाई पर्सनल लीडरशिप का, बिंबिसार आप लीडरशिप कैलिबर आप ये देख सकते हैं कि भाई अंग को कॉन्कर करने के बाद वो व्यक्ति जो है पहले देखता है कि भाई सबसे पहले उसके मन में ये आता है कि जो मेरे नॉर्दर्न और वेस्टर्न नेबर हैं उनको ये ना लगे कि भाई अगला जो हम टारगेट अगले हम होंगे, तो इसीलिए उनका सबसे पहले वो मतलब शादी करते हैं।
हम्म। शादी करवाते हैं। हम्म।
तो पर्सनल डिसीजन तो था ही, और दूसरी बात है रिसोर्सेज को अच्छे से यूटिलाइज करना। जैसे मैंने बताया बुद्धिस्ट सोर्सेज कहते हैं कि भाई अस्सी हज़ार ग्राम थे वहाँ पे, तो इतना रिसोर्स है आपके पास, बगल में आपके आयरन माइंस हैं, और सदन इलाका जो है झारखंड का जो इलाका है, और
हम्म। हम्म। अच्छा। झारखंड वाला जो तो इसकी वजह से काफ़ी रिसोर्स आता होगा और ये आयरन एज भी है एक तरीके से।
हाँ आयरन एज है। फिर दूसरा आप ये कह सकते हैं कि जैसे जब कोसल आपने कॉन्कर कर लिया है गौतम बुद्ध के मतलब अरे अजात शत्रु के पीरियड में, तो कोसल आपका है लगभग ईस्टर्न यूपी का इलाका, ईस्टर्न यूपी काशी भी आपके पास ही है, ईस्टर्न यूपी और बिहार ये पूरा एरिया लगभग आपके पास है।
हम्म।
अब ईस्टर्न यूपी और बिहार आज भी सबसे ज़्यादा पॉपुलस है और उस पीरियड में भी होंगे, और उस वो हम इस पीरियड उस पीरियड की बात कर रहे हैं जिस पीरियड में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ नहीं था, तो मैन पावर इस जो मेन रोल प्ले करती है।
बिल्कुल।
तो आप तो इतना ज़्यादा लोग हैं आपके पास, इतने ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, और जिस इलाके में आप हैं वो इतना फर्टाइल इलाका है, तो जो रिसोर्सेज Magadh अपने पास ला सकता है वो और कोई अवंती जो मालवा का इलाका है उस समय वो कभी भी मतलब अगर आप देखें शेयर नंबर से तो कम्पीट कर ही नहीं सकता।
शेयर नंबर्स। हम्म। हम्म।
तो मेन राइज का कारण Magadh का यही था कि भाई जो मिडल गैंजेटिक प्लेन का इलाका है, प्रयाग से लेके मतलब ईस्टर्न यूपी और बिहार का इलाका, वो पूर्वांचल भाइयों का इलाका <laughs> जिसे कहते हैं, मैं वहाँ से ही आता हूँ तो मैं कह सकता हूँ, तो भाइयों के इलाके में उनका राज्य है।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हाँ। लेकिन देखिए आज भी वही है, आज भी आप पॉपुलेशन डेंसिटी देखिए, वही रिवर्स हैं, उतना ही रिसोर्सेज है झारखंड वाले एरिया में, लेकिन शायद इन सब के बावजूद जो नहीं है वो है लीडरशिप।
हाँ। हाँ लीडरशिप तो इम्पोर्टेंट है ही आपकी।
हम्म।
जैसे बिंबिसार अगर नहीं होते, आप कह सकते हैं कि भाई कोई और राजा होता तो अंग के बाद वो अगर शुरू कर देता सीधे वैशाली से लड़ाई करना, तो सीधी बात है भाई जो वृज्जी वाले हैं वो कहते हैं कोसल से कि देखो भाई
हम्म। खत्म। संबंध क- बना सम, संधि बनाते और करते।
हाँ कि हम हमारा नंबर है, उसके बाद जैसे ही हमको कब्जा करेंगे वैसे तुम्हारा नंबर आएगा, तो संधि बनाते हैं और इनको ख़त्म करते हैं।
हम्म।
तो इनका अब जैसे अवंती से भी बिंबिसार का हमारे पास आता है कि एक एम्बेसी अवंती का एक राजा था, वो बीमार पड़ता है बिंबिसार के टाइम पे, तो बिंबिसार क्या कहते हैं अपना उनका जो फिजिशियन है उसको भेजते हैं अवंती पे जाके कि भाई इस, इस राजा को सही करो।
अच्छा।
फिर एक एक हमारे पास एविडेंस मिलता है कि बुद्धिस्ट सोर्सेज में कि गांधार में इतना दूर गांधार है वहाँ पे भी एक एम्बेसी उन्होंने भेजी थी।
अच्छा।
तो अवंती भी जो सदर्न नेबर है एक तरह से कह सकते हैं तो उसका भी उन्होंने ये रखा है कि भाई वहाँ पे उनको फिजिशियन भेज के कि
तो डिप्लोमेसी भी है, मिलिट्री माइट है, लेकिन वो इंटेलिजेंस भी है कि डिप्लोमेसी भी करना चाहिए, रिलेशंस अच्छे बनाने चाहिए। मैट्रिमोनियल देखिए वहाँ पे किया, अपने फिजिशियन को भेजा, तो काफ़ी राजनीतिक समझ।
हम्म। और ये हमको फिर बाद में जैसे जो गुप्त साम्राज्य था गुप्त साम्राज्य के उदय में भी हमको देखने को मिलता है उसमें।
हम्म। तो इसके बाद ये अभी भी लेकिन एम्पायर वाली शेप नहीं आई है। ये बहुत बड़ा आ, मतलब एक काफ़ी एरिया ले लिया है, अवंती को भी डिफीट कर दिया है, बट एक जो ट्रू एम्पायर बनता है वो नहीं है। वो नंदा जो डायनेस्टी है उसके टाइम पे आता है, नंद जो बनते हैं।
हाँ अब जैसे नंद के बारे में हमको ये स्टोरीज है जैसे दो फिर से आता है कि जैसे पुराणों के हिसाब से जो पहला नंद राजा था उसका नाम था महापद्मनंद।
अच्छा।
बुद्धिस्ट और जैन सोर्सेज में नाम है उग्रसेन तो नाम ही अलग है।
तो ये अ, दूसरा नाम किसके उसमें है, पुराणों में?
हाँ पुराणों में है महापद्मनंद जैन और बुद्धिस्ट सोर्सेज में उग्रसेन।
अच्छा। अच्छा।
तो ये दो सोर्स फिर उसमें एक सोर्स ये कहता है कि नौ रूलर्स थे नंद रूलर ये सबको क्लैरिफाई है मतलब ये सब इस पे सब एग्री करते हैं। लेकिन एक सोर्स के हिसाब से जो पहला था वो पिता था बाकी आठ भाई थे।
अच्छा।
हाँ और बाकी में है कि मतलब वैसे बेटा उसके बाद उसका बेटा उसका बेटा वैसे।
हम्म।
तो स्टोरी अलग है लेकिन ये हमको पूरे अच्छी तरह से पता है कि भाई नंद के समय में जो ये सूर सेन ये शूरसेन कुरु पांचाल मत कुरु कुरु नहीं पांचाल तक तो हो ही गया था पूरा का पूरा मतलब यूपी का इलाका आपने कर लिया था अवंती पहले ही था आपके पास।
हम्म।
तो ये समझ लीजिए लगभग पूरा नॉर्दर्न इलाका जो है वो सारा का सारा आपने कॉन्कर कर रखा है ईस्ट तो आपने पहले ही कॉन्कर कर रखा है।
हम्म।
तो नंद के समय आप कह सकते हैं कि पहला एम्पायर आ गया था और उसी लिए जो पुराणिक सोर्सेज है उसमें नंद जो राजा है उसके लिए एक टर्म इस्तेमाल होती है एकारत।
अच्छा।
एकारत मतलब सिंगल एक एकारत कि सिंगल सुप्रीम लॉर्ड।
छत्रपति।
हाँ छत्रपति तो नहीं इसमें इसमें एकारत इस्तेमाल होती है कि
हाँ लेकिन वही मतलब मान मतलब वही है हाँ।
सोल सॉवरन सोल सॉवरन आप कह सकते हैं एक वो है मीनिंग है इसकी।
हम्म। हरियाणा में उसको छतरी बोलते हैं तो उसका एक करप्शन है छत्रपति का।
छत्रपति का मतलब ये है जैसे इंडियन सोर्सेज में ये छत्र जो है वो रॉयल्टी का सिंबल है।
हम्म।
तो छत्रपति मतलब छत्र जिसके पास है।
हम्म। सतरप शायद जो वो है वो उसी से आया है क्या?
नहीं नहीं उसमें जैसे डिपेंड मतलब रूट एक हो सकता है क्योंकि क्षत्र क्षत्रप का मतलब होता है कि सिक्योर एक एरिया को आप सिक्योर कर रहे हैं।
हम्म।
तो उससे आप अम्ब्रेला भी एक तरह से वो होता है तो कॉमन ओरिजिन हो सकता है वर्ड का क्योंकि
तो वो अपने आप को किस तरीके से एड्रेस करते थे ये नंद या फिर बिंबिसार या Magadh के राजा जो थे?
इस समय तो देखिए जैसे बुद्धिस्ट जो इंस्क्रिप्शंस तो पहली बात कोई है नहीं। हम अभी तक जैसे जितनी बात कर रहे हैं वो सारे के सारे टेक्सचुअल सोर्सेज भी बात कर रहे हैं।
अच्छा। ओके।
और दूसरा जैसे इस, इसमें डिबेट आ जाती है जो ब्रह्मी लिपि है। ब्रह्मी लिपि में डिबेट ये आ जाती है कि इस पीरियड में लिपि थी भी कि नहीं थी।
अच्छा।
हाँ जैसे पहला जो सोर्सेज हमको मिलते हैं लिपि के, वो लिपि मिलती है अशोकन पीरियड में। अशोक ने जो अपने स्तंभ बनाए थे, अभिलेख लिखे थे, वो ब्रह्मी लिपि में लिखे थे। उससे पहले कुछ है नहीं हमारे पास। तो स्कॉलर्स का ये कहना है, खासकर जो वेस्टर्न स्कॉलर्स हैं, उनके हिसाब से ये कहना है कि भाई अशोक से लगभग समझ लो पचास साठ ईयर्स पहले डेवलप हुई होगी। अब लेकिन उसमें आप ये कहेंगे कि पचास साठ पहले साल पहले अगर कोई लिपि डेवलप हो रही है और अशोक तक आते आते इतनी एडवांस हो चुकी है कि उसमें जो कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज वो भाषा है वो लिखी जा रही है।
हम्म।
तो स्टोरी बहुत मतलब कॉम्प्लिकेटेड है तो बेसिक सोर्सेज में तो राजा ही इस्तेमाल होती है टर्म और तो कोई मतलब जैसे बुद्ध अगर ये अशोक भी अपने आप को राजा ही कहते हैं, उनकी तो इंस्क्रिप्शन है हमारे पास, उसमें वो अपने आप को बल्कि राजा जम्बूद्वीप उन्होंने टर्म आती है राजा जम्बूद्वीप का भी राजा नहीं कहते, वो अपने आप को राजा मगधे कहते हैं,
हम्म। अच्छा Magadh का ही।
Magadh का राजा। तो अपने आप को Magadh का राजा ही समझते थे।
हम्म।
लेकिन उसमें इंटरेस्टिंग ये है कि जो इलाका है उस उस वहाँ उस समय की जो पाली थी, प्राकृत थी उस समय की, तो वहाँ पे र को ल बोलते थे,
अच्छा।
तो वो लाजा मगधे लिखते हैं। एग्जैक्ट टर्म जो है इंस्क्रिप्शन में वो लाजा मगधे है।
ओके।
हाँ तो मतलब बेसिक जो है वो राजा मगधे। लेकिन आप बाद में देखेंगे ना तो जैसे कुषाण और उसके बाद तो वो ग्रैंडियोस टाइटल इस्तेमाल करने जाते हैं, परम दैवता, परम भट्टारक, देवपुत्र, ये सब टाइटल्स, जैसे कुषाणों का फेमस टाइटल है देवपुत्र।
हम्म। हम्म।
वो अपने आप को मानते थे कि भाई हम आम इंसान नहीं है, हम हम उससे ऊपर है थोड़े।
तो वो भी एक तरीके से यही है ना कि राजा जो है वो देवों का एक अवतार है इस धरती पर जो रूल करने के लिए है।
हाँ लेकिन इस समय हमको नहीं मिलता, स्पेशली या तो मॉडर्न पीरियड तक आ गया।
हम्म।
मॉडर्न पीरियड में तो हमारे पास सॉलिड एविडेंस है।
हम्म।
टेक्सचुअल सोर्सेज को आप कह सकते हो बाद के सोर्सेज हैं, क्या पता अच्छी चीज़ मतलब एग्जैक्ट चीज़ ना बता रहे हो, लेकिन इसमें
मौर्यन वाले पे हम अगले एपिसोड में बात करेंगे, शायद जल्दी ही करेंगे वो रिकॉर्ड। लेकिन इसमें जो यहाँ शिशुनाग ने हरा दिया है अवंती को, उसके बाद का जो पीरियड है, कितना बाद नंद जो हैं वो आते हैं और उनका क्या डाउनफॉल, उनकी क्या कहानी है नंदों की?
नंदों की कहानी वही चंद्रगुप्त वाली लगता है वो सभी जानते होंगे।
हम्म।
उसमें चंद्रगुप्त का जो राइज है, अब चंद्रगुप्त के साथ भी दिक्कत यह है कि अलग अलग सोर्सेज अलग अलग चीज़ें कहते हैं। पुराणों के हिसाब से जो मौर्य थे वो शूद्र थे, बौद्धों के हिसाब से वो क्षत्रिय थे।
हम्म।
तो उनके ओरिजिन में भी दिक्कत है। जैसे अब जैसे हम बात कर रहे थे ना कि कैसे एक सोर्सेज को आप इंटरप्रेट कर सकते हैं, तो कुछ स्कॉलर्स का ये कहना है कि जो पुराण है वो मौर्य को शूद्र इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जो मौर्य राजा थे जितने भी, उन्होंने वैदिक रिलीजन को कभी सपोर्ट नहीं करा अच्छे से, तो इसीलिए उन्होंने शूद्र बना दिया इनको।
अच्छा।
और बौद्ध ग्रंथ जो हैं वो क्षत्रिय इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि उनका ओरिजिन शूद्र था, लेकिन बौद्ध जो ग्रंथ, बौद्ध रिलीजन मतलब जो इस पीरियड में बौद्ध में हायरार्की में ब्राह्मणों के ऊपर क्षत्रिय आते थे, क्योंकि गौतम बुद्ध जो हैं वो भी क्षत्रिय थे, और जैनों में भी महावीर जो हैं, भगवान महावीर, वो भी क्षत्रिय हैं।
अच्छा।
तो इसीलिए मतलब भाई शूद्र तो आप बता नहीं सकते कि जो आपके जो राजा हैं जो आपको इतना पेट्रनाइज कर रहे हैं, अशोक जो हैं वो शूद्र होंगे, तो इसीलिए उन्होंने क्षत्रिय दिखाया है।
हम्म।
और दूसरा आर्ग्यूमेंट अगर आप ये कहेंगे कि असली में जो मौर्य थे वो क्षत्रिय थे और बौद्धों ने सही बताया है, लेकिन पुराणों में उनको पेट्रनाइज नहीं करा, इसीलिए उन्होंने शूद्र बता दिया।
हम्म।
तो एक ही आर्ग्यूमेंट को, मतलब फैक्ट्स दोनों में सेम है, लेकिन interpretation एकदम अलग अलग है।
हम्म। तो जब हमको मेन जो राजा हैं उन्हीं का नहीं पता है, जो सबसे बड़ा किंगडम है उसी पे डिबेट है, तो शायद दू, दूसरे हैं उनके बारे में तो बहुत ही इंफॉर्मेशन होगा ही नहीं।
हाँ, उसमें बहुत वैसी वाली स्टोरी, फैंटेसी स्टोरी है कि कभी जैसे वैशाली वृज्जी की जो लड़ाई है, मतलब वृज्जी और Magadh की लड़ाई है, तो उसमें स्टोरी में जैन स्टोरीज में पता नहीं उसमें आता है कि आ, मतलब एलिफेंट को चोरी कर लिया था, उसकी वजह से लड़ाई शुरू हुई।
हम्म।
बौद्धों के हिसाब से, मेरे हिसाब से उनकी जो स्टोरी है वो बहुत ज़्यादा बिलीवेबल है कि एक माइन, डायमंड माइन जो थी गंगा के किनारे मिली थी, डायमंड माइन मिली थी तो, और डायमंड माइन मिली थी तो इसमें एक एग्रीमेंट हुआ था कि कुछ शेयर जो है वो वृज्जी वाले रखेंगे, कुछ Magadh वाले रखेंगे।
अच्छा। हम्म।
अब वृज्जियों ने शेयर जो है वो मतलब गड़बड़ करनी शुरू हो गई, तो इससे लड़ाई शुरू हो गई।
अच्छा। <laughs> ठीक है, तो ये जो अभी यहाँ पे हमारा स्टोरी जो ख़त्म होता है उसके बाद जो सेकंड एपिसोड होगा उसमें हम Mauryas पे बात करेंगे, जिनके बारे में भी काफ़ी कम सोर्सेज हैं।
अच्छा, इसमें आ, आ, एक चीज़ मैं ये जैसे हमने आर्कियोलॉजिकल उसमें बात नहीं करी, लेकिन मेरे को एक चीज़ इसमें ये ज़रूरी बतानी है कि जो हम सिटीज़ की बात कर रहे हैं इतनी सारी कि राजगृह है, ये है, तो इस समय छः सिटीज़ मेन मानी जाती थी, महानगर बुद्धिस्ट सोर्सेज में आते हैं।
हम्म। हम्म।
तो छः में चंपा, चंपा राजधानी थी अंग की, राजगृह Magadh की राजधानी, आ, नहीं वैशाली, खास वैशाली को नगर बोला गया है।
ठीक है। वैशाली वृज्जी की नहीं है। अच्छा।
वैशाली को नगर बोलने का कारण भी जैसे बहुत लोग हिस्टोरियंस ये कहते हैं कि वैशाली में इतने ज़्यादा सोर्सेज नहीं थे। हमने बात करी थी ना कि जैसे वृज्जियों के पास इतनी ज़्यादा वो नहीं थी, तो इसलिए इसलिए वैशाली को नगर बोला गया है।
हाँ। हम्म। ठीक।
फिर काशी, और उसके बाद आपका कोसल में दो हैं, श्रावस्ती और साकेत। साकेत का हमारे पास आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं है।
साकेत तो वही अयोध्या ही है ना?
भगवान ये अयोध्या आर्कियोलॉजिकल एविडेंस क्योंकि इतनी इतनी डीप खुदाई उसमें वहाँ पे हुई नहीं है।
हम्म।
और फिर उसके बाद ये कौशाम्बी, वत्स की राजधानी। कौशाम्बी की खास बात यह है ना, यहाँ पे एस्कवेशन बहुत अच्छा हुआ है।
अच्छा।
और एस्कवेशन में हमको क्या देखने को मिलता है, जो इस पीरियड में है, जो वॉल्ड वॉल्ड सिटी तो नहीं कहेंगे, जो फोर्टिफाइड सिटी है ना, वो 200 हेक्टेयर के करीब थी।
अच्छा।
200 हेक्टेयर लगभग मतलब 50 हेक्टेयर का आपका लाल किला है।
हम्म।
तो चार लाल किले और जो साढ़े छः किलोमीटर के करीब जो इसकी थी वो था मतलब फोर्टिफाइड इलाका था।
चार गुना। हम्म।
तो और हमको और इसमें दूसरी बात क्या है, जैसे हम जो हम सोचते हैं जब ना कि ये सिटीज़ हैं तो एक सिंगल सिटीज़ को सोचते हैं तो ऐसा नहीं था। जैसे खासकर हम कौशाम्बी की बात करें तो कौशाम्बी में चार तरीके के आप डिवाइड कर सकते हैं जो सेटलमेंट्स थी। सबसे नीचे लेवल पे आपकी थी विलेजेस विलेजेस में आपका खेती वगैरह होती थी।
हम्म।
उसके ऊपर आप चले जाइए तो छोटे छोटे टाउन्स थे। इन टाउन्स की लगभग जो सेटलमेंट्स का एरिया है लगभग छः से दस हेक्टेयर का है। छः से दस हेक्टेयर में हमको क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे छोटे छोटे जो आयरन का काम हो रहा है या छोटे छोटे क्राफ्ट्स जितने बन रहे हैं वो इस इलाके में बनते थे।
हम्म।
और दूसरा यहाँ पे, यहाँ से जो आपके ऑफिशियल्स थे वो विलेजेस में जा जाके जो रिसोर्सेज टैक्स लेना है वो करते थे। फिर जो तीसरे लेवल पे आती है वो दो सिटीज़ हैं कौशाम्बी के इलाके में, आज का जो कारा है और श्रृंगवेरपुर। वो जो कौशाम्बी है आज वो मतलब उसके नॉर्थ में गंगा नदी के आसपास ये दोनों हैं इलाके।
ये किधर पड़ते हैं? अच्छा प्रयागराज और
हाँ, प्रयागराज इलाहाबाद का जो इलाका है यहाँ पे, मतलब ये पूरा का पूरा आसपास ये क्लस्टर है कौशाम्बी के आसपास ही।
इसके पास। हम्म।
तो ये कारा और श्रृंगवेरपुर ये फोर्टिफाइड थे, बारह हेक्टेयर का करीब था इनमें।
ओके।
तो हम ये देखते हैं और तो ये जो पूरी की पूरी है ना, और सबसे टॉप पे आपकी आती है मेन सिटी कौशाम्बी, जो कि दो सौ हेक्टेयर के करीब है।
हम्म।
तो ये
लेकिन एक बात है कि ये सारी की सारी कहीं ना कहीं अ, गंगा नदी से ज़्यादा दूर नहीं है।
गंगा हो गई, यमुना हो गई, ये तो, ये तो दुआब का इलाका है पूरा का पूरा।
हम्म हम्म।
और दूसरा फॉरेस्टेड इलाका बहुत था ना इसमें। जैसे हम अभी जैसे जो पिक्चर करते हैं नॉर्दर्न प्लेन्स, वो पहले नहीं थे। जैसे एग्जांपल दूंगा मैं हस्तिनापुर को, जो महाभारत में है, वो कहते हैं उस सिटी जो है ना वो जंगलों के बीच बसी गई है, बसाई गई है, कि आसपास वहाँ पे इतने जंगल थे।
हाँ। अच्छा।
तो और ये मतलब समझ लीजिए आप कब की बात कर रहे हैं, हम ढाई हज़ार साल पहले की बात कर रहे हैं, तो कितना डिफॉरेस्टेशन हुआ है तब जाके ऐसी हालत हुई है यहाँ पे। अभी भी बल्कि मतलब इवन मुगल पीरियड में भी ये इलाका पूरा का पूरा बहुत ज़्यादा जंगल थे यहाँ पे।
हम्म। West UP.
West UP, eastern आपका Delhi में भी बताते हैं कि Delhi में भी जैसे आप जैसे ही क्रॉस करते थे वॉल्ड सिटी तो पूरा का पूरा जंगल शुरू हो जाते थे।
हम्म। अच्छा।
हाँ,
और तो पर यूपी बिहार में ये बहुत और बिहार के जैसे Magadh जो है उसके नीचे तो फिर पहले था ही वो आ, उसका नाम
हम्म। और उसमें भी ना जैसे अगर अभी हम सोचते हैं हम भी हम जैसे जब देखते हैं लैंडस्केप आज का तो हम ये लैंडस्केप देखते हैं कि भाई गांव है खेत शुरू हो गए जैसे स्पेशली नॉर्थ में और खेत चले जा रहे हैं चले जा रहे हैं चले जा रहे हैं।
हाँ बिल्कुल।
ऐसा नहीं होता था। पहले क्या एक गांव है आसपास खेत है फिर जंगल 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 जंगल।
पहले वही
शहर है आसपास खेत है जंगल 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 जंगल। तो ऐसा होता था। अब क्या है कि खेती खेत है उसके बगल में जंगल होगा थोड़ा सा।
हाँ जंगल तो ख़त्म ही हो गए अब तो।
हाँ तो ये स्टोरी है बेसिकली।
अच्छा इसमें हमने जैसे बात की कि बुद्धिस्ट और जैन सोर्सेज के बारे में तो ये फिलोसफीज़ जो हैं सिक्स सेंचुरी बीसी से शुरू होती हैं तो इनके ऊपर थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि कैसे एक प्रोजेक्शन ये होता है कि ऑर्थोडॉक्सी जो वैदिक ऑर्थोडॉक्सी है उसके ख़िलाफ़ एक आंदोलन की तरह देखा जाता है। तो ये किस तरीके से कितना सही है कितना नहीं और इसके सोर्सेज क्या हमको मिलते हैं including in Buddhist and Jain sources.
तो जैसे इसमें कि आप समझ लीजिए एक तरह से कह सकते हैं क्लासिकल interpretation ये है बेसिकली।
तो ये Marxist भी बोल सकते हैं इसको ये ये पहले से ही है interpretation.
नहीं पहले से तो नहीं है।
हम्म।
जैसे बेसिकली जो बुद्धिस्ट सोर्सेज हैं उसमें तो ऐसा नहीं लिख रखा कि भाई ये रिस्पॉन्स है ब्राह्मणिकल आइडियोलॉजी का, तो ये तो नहीं है।
हम्म।
Marxist व्यू के हिसाब से ये है कि जो ये पीरियड, इससे पहले का पीरियड और इस पीरियड में भी जो सेक्रीफाइसेस थे, वैदिक सेक्रीफाइसेस थे, वो बहुत ज़्यादा इलेबोरेट हो गए थे, तो उसमें बहुत ज़्यादा खर्चा आता था और खर्चा आ रहा था इतना, मतलब सुपरस्टिशन बढ़ रहा था लोगों का, और उसको काउंटर करने के लिए एक तरह से ये आइडियोलॉजी, नई न्यू आइडियोलॉजीज डेवलप हो रही हैं।
हम्म।
न्यू आइडियोलॉजीज में जैसे आपके ये बौद्ध धर्म, जैन, फिर उसके बाद नई नई मटेरियलिस्टिक आइडियोलॉजी जैसे ये आपके चारवाक हो गए, फिर आजीविका, उनका फेट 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 पे ज़्यादा बहुत वो था, नियति सब कुछ तय करती है। और जैसे एक एक मतलब मिसकंसेप्शन ये है कि लोग समझते हैं जैन और बौद्ध बौद्ध धर्म दोनों साथ ही डेवलप हुए, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे जैन धर्म जो था काफ़ी पुराना है, हम ये नहीं जानते कितना, मतलब डेट नहीं कर सकते, लेकिन महावीर जो थे, आप एक तरह से कह दो कि जो मॉडर्न जैनिज़्म जो बाद में आया उस समय महावीर ने उस समय पूरा स्ट्रक्चर उसका तय करा।
हम्म।
तो ये है। तो क्लासिकल ये आर्गुमेंट तो ये है कि भाई वैदिक जो ऑर्थोडॉक्सी थी उसके रिस्पॉन्स में ये न्यू आइडियोलॉजीज आ रही हैं। उसमें एक आर्गुमेंट ये भी आता है लोगों का कि जैसे वैदिक पीरियड में भी जब ये सेक्रीफाइसेस का रोल बढ़ना शुरू हुआ तो उपनिषद जितने लिखे गए वो एक तरह से रिस्पॉन्स था उसका, और उपनिषद पॉइंट ऑफ व्यू का कल्मिनेशन जो है वो आपका बुद्धिज़्म और जैनिज़्म में हमको देखने को मिलता है कि जैसे बुद्ध उपनिषद बात करता है कि संसार, मोह माया, ये सब वाला रिनंसिएशन प्रैक्टिसेस का बहुत ज़्यादा रोल है उपनिषद में, और जो कर्म कांड पे लेके इतना फोकस नहीं है।
हम्म।
तो जो प्रैक्टिस, जो आइडियोलॉजी जो उपनिषद में शुरू हुई थी उसका कल्मिनेशन जो है हमको जैन और बुद्धिज़्म में देखने को मिलता है। ये जो नई आइडियोलॉजी आ रही है उसमें एक स्कॉलर्स हैं, उनका उनके हिसाब से तो जो उपनिषद हैं वो इन्फ्लुएंस हुए हैं बुद्धिज़्म से, उन्होंने उल्टा कर रखा है।
हम्म। अच्छा।
तो लेकिन हमको मतलब
तो लेकिन उपनिषद का पहले का है।
हाँ, उपनिषद पहले का है और हिस्टोरिकल कंसेंसस ये है, वो उनके हिसाब से ऐसा नहीं है, लेकिन हिस्टोरिकल कंसेंसस ये है कि उपनिषद का ये पहले से था और बहुत सारे जो व्यूज़ हैं जैनिज़्म में और बुद्धिज़्म में भी खासकर, वो इन्फ्लुएंस्ड हैं आपके उपनिषद थॉट से।
हम्म। हम्म।
तो एक तो एक क्लासिकल interpretation हो गया कि भाई वैदिक रिएक्शन था, और एक है कि भाई क्षत्रिय रिएक्शन है। क्षत्रिय रिएक्शन इन द सेंस कि वैदिक धर्म और वैदिक कर्मकांड में ब्राह्मणों का रोल था एक प्री एमिनेंट रोल, उसका काउंटर करने के लिए क्षत्रियों की न्यू आइडियोलॉजी ये है।
हम्म।
और वो उपनिषद में भी बोलते हैं कि भाई उपनिषद को भी एसोसिएट करा जाता है क्षत्रियों से, और कल्मिनेशन उपनिषद थॉट का जैनिज्म बुद्धिज्म है। और दूसरा हम ये देखते हैं कि महावीर हो गए और गौतम बुद्ध हो गए, दोनों ये क्षत्रिय बैकग्राउंड से आते हैं, तो क्षत्रिय रिस्पॉन्स था। और जैसे आप एक बुद्धिज़्म में हायरार्की में क्षत्रिय ऊपर हैं, जैनिज़्म में कुछ हिसाब से आप कह सकते हैं कि जो क्षत्रिय स्टेटस है ना वो ज़्यादा हायरार्की मतलब उसमें और ज़्यादा देखने को मिलती है।
हम्म।
तो एक स्टोरी में आता है कि महावीर जब पैदा हो रहे थे तो उनको पहले ब्राह्मण उसमें ब्राह्मणों के यहाँ पे पैदा होना था, लेकिन जो भगवान इंद्र हैं उन्होंने कहा कि नहीं, इनको क्षत्रियों में से करेंगे कि जो एक जो नया जो तीर्थंकर आएगा वो तीर्थंकर ब्राह्मणों में नहीं क्षत्रियों में होगा, तो उनके हिसाब से उच्च कोटि जो सबसे होगी वहाँ पे बर्थ लेना चाहिए उनको।
हम्म। हम्म।
तो ये जो एक जैन स्टोरी में हमको ये देखने को मिलता है। तो उसमें आप देख सकते हैं कि भाई उनके हिसाब से जो टॉप हायरार्की है उसमें क्षत्रिय सबसे ऊपर आते हैं। तो ये तो ये दोनों क्लासिकल interpretation मतलब आपको देखने को मिलता है, जो आप किताब पढ़ेंगे उसमें आपको यही मिलता है।
हम्म।
नए स्कॉलर्स के हिसाब से उन्होंने थोड़ा का ये एक तरह से सिंप्लीफाई सिंप्लीफिका बहुत सिंप्लीफाई कर दिया है हमने रीजनिंग को। उनके हिसाब से थोड़ा कॉम्प्लेक्स है कि जैसे बुद्धिज़्म और जैनिज़्म और बाकी ये आजीविका, चारवाक, ये सब भी ये डेवलप किस पीरियड में हो रहे हैं? उस पीरियड में हो रहे हैं जिसमें सिटीज़ एमर्ज हो रही हैं।
हम्म।
तो सिटीज़ एमर्ज हो रही हैं तो उनका ये कहना है कि भाई रिलेशन है कुछ ना कुछ, सिटीज़ डेवलप हो रही हैं और ये सोसाइटीज़ भी डेवलप हो रही हैं, तो उसको आप एक्सप्लेन कैसे करोगे? तो एक आर्ग्यूमेंट ये है कि जो सिटीज़ जब नई डेवलप हो रही हैं तो जो सिटीज़ नई डेवलप हो रही हैं तो जो पुरानी आइडियोलॉजी, जो वैदिक आइडियोलॉजी है वो सिटी के अगेंस्ट है, क्योंकि वो उस, उसका जो मेन इन्फ्लुएंस है या फिर मेन फोकस था वो विलेजेस पे था। जैसे हमको देखने को मिलता है जितने कुछ धर्म सूत्रों में ये लिखा गया है कि भाई आप शहरों में जो खाना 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 मत खाओ। फिर उसके बाद कहीं जगह कहीं पे मेंशन ये आता है कि भाई शहर में जो लोग रहते हैं उनको मोक्ष नहीं मिल पाएगा।
हम्म।
तो इसका मतलब ये है कि भाई उनको शहर का जो एनवायरनमेंट था वो पसंद नहीं था।
हम्म।
मतलब जो उसके अनुकूल वो फिलॉसफी नहीं थी, ओल्ड फिलॉसफी, ऑर्थोडॉक्स व्यू। और जो नई थी ये पूरा शहर पे ही फोकस था इसका, जैनिज्म, बुद्धिज्म।
अच्छा।
एक तो व्यू ये है। दूसरा व्यू ये है, वही वो यही आर्ग्यूमेंट को एकदम उल्टा कर देते हैं। उनके हिसाब से जो ये नई शहर बन रहे हैं उसमें क्या है, मटेरियलिज्म बढ़ रहा है, मटेरियलिज्म बढ़ रहा है। फिर क्या है कि शहर में लोग आसपास रहते हैं, तो आज आज भी मतलब जैसे पुराने ज़माने में बल्कि ज़्यादा होता था कि महामारियों का डर ज़्यादा रहता था शहरों में, तो महा प्लेग्स वगैरह फैलने का, तो प्लेग्स फैल रहे हैं, लोगों की मतलब मृत्यु ज़्यादा हो रही है आसपास आप देख रहे हैं, तो उससे एक सेंस ऑफ एलिनेशन बढ़ रहा है।
हम्म। हम्म।
और दूसरा, गांव में जब आप रहते हैं तो आपके आसपास रिलेटिव्स आप सबको जानते हैं, शहर में अनजान लोगों से इंटरेक्शन हो रहा है, ट्राइबलिज्म कम है।
ट्राइबलिज्म कम है।
तो उस जो इन पे जो ये सारी की सारी जो नई नई हम चुनौतियाँ देख रहे हैं, उनको काउंटर करने के लिए ये रिलीजन जो नई आइडियोलॉजी बन रही है जैनिज्म और बुद्धिज़्म की, भाई सब कुछ आप छोड़ दो, सब मोह माया, सब दुख दुख ये सब दुख है, इस पे फोकस मत करो आप। तो ये नई आइडियोलॉजी का समझ लीजिए एक तरह से ये है। तो ये आप तीन चार इंटरप्रिटेशंस हैं और at the end of that ये इंटरप्रिटेशंस हैं आपका, हम एक तरह से प्रूव नहीं कर सकते कि कौन सा चीज़ सही है कौन सी नहीं।
हम्म।
वो
लेकिन जैसे गौतम बुद्ध को पढ़ें और उस तरीके से वो अपने आप को दिखाते थे, तो एक राम से भी जो लिंक है वो अपने आप को उस तरीके से दिखाते थे। और एक ये भी बोला जाता है कि कास्ट, वर्ण, जाति का ये जो कॉन्सेप्ट है इसको भी चैलेंज किया। हालांकि जो बुद्ध जो इनको इसको देखा जाए, टेक्स्ट को देखा जाए तो ऐसा कुछ नहीं था जिस तरीके से वो इतना ब्राह्मणिकल उसको बोला जा सकता है संघ को, बुद्ध संघ को, तो उसके ऊपर बताइए थोड़ा।
जैसे गौतम बुद्ध का जो लीनिएज थी वो इक्ष्वाकु वंश को अपना कहते थे, भगवान राम भी उसी वंश से आते हैं।
हम्म।
तो एक कनेक्शन तो ये था। लेकिन दूसरी बात, जब हम बात करते हैं गौतम बुद्ध के वचनों की, तो बेसिकली हम सुत्त पिटक की बात कर रहे हैं जिसमें भगवान बुद्ध की बातें हैं।
हम्म।
अब हिस्टोरियंस जो काफ़ी आप सिनिकल हिस्टोरियन कह सकते हैं उनको, उनका उनका ये मानना है कि ये जो है ये एग्जैक्ट वर्ड नहीं है बुद्ध के, और इन ये टेक्स्ट जो थे कंपाइल हुए हैं आपके फोर्थ सेंचुरी बीसी से लेके दो सौ वन हंड्रेड एडी तक, तो ये पाँच सौ साल के बीच ये कंपाइल हो रहे हैं।
हम्म।
तो जो आप इसमें पढ़ रहे हैं ज़रूरी नहीं है कि ये बुद्धिज़्म उस समय के उसमें था, लेकिन और जहाँ तक बात आती है जो वर्ण हायरार्की वो सब, तो एक तरह से बुद्धिज़्म ने वर्ण हायरार्की को चैलेंज करते हुए ये तो था कि भाई वहाँ पे जो वर्णाश्रम धर्म का सेंट्रल रोल है इस समय हिंदुज़्म में, बुद्धिज़्म में वैसा नहीं था।
हम्म।
कुछ जैसे बुद्धिज़्म में एक कैटेगरी आती है उच्च कुल नीच कुल, उच्च और नीच जातियों का उसमें कॉन्सेप्ट आता है।
हम्म।
तो उच्च जातियों में ब्राह्मण, क्षत्रिय ये सब इंक्लूड है। नीच जातियों में आपके जो पॉटर्स ये सब वगैरह आते हैं। तो उच्च जाति नीच जाति का कॉन्सेप्ट है, लेकिन आप ये कह सकते हैं कि जैसे संघ में लोग आ सकते हैं, संघ में आपका उच्च जाति का भी आ सकता है, नीच जाति का भी आ सकता है। तो उस तरह से एक तरह से एक चैलेंज था कि इतनी स्ट्रिक्ट हायरार्कीज इसमें नहीं थी जितनी उसमें थी, तो उस हिसाब से एक डिफरेंस तो था ही।
इसमें एक बात और हो रही है इसी टाइम पे सिक्स सेंचुरी में बीसी में कि पर्शियन इन्वेजन्स भी हो रहे हैं जो हमने अलग अलग जनपदों की बात की उसमें जो नॉर्थ वेस्ट से जो इन्वेजन्स हो रहे हैं डेरियस द ग्रेट की बात आती है तो उसके बारे में थोड़ा बताइए क्योंकि हमने नॉर्थ इंडिया का बेसिकली कवर किया है मिडल भी आ गया थोड़ा थोड़ा ईस्ट भी है।
हम्म।
नॉर्थ वेस्ट में क्या हो रहा है इस समय?
तो नॉर्थ वेस्ट में जैसे हमने देखा कि मेन दो जनपद हैं, महाजनपद हैं, पहला है कान गंधार और दूसरा है काम्बोज। तो फर्स्ट पर्शियन इन्वेजन मेनली हुआ था साइरस द ग्रेट के समय में। कुरुश, साइरस जो है ग्रीक टर्म टर्म है, ओरिजिनली ये मतलब कुरुश कहते थे इनको। तो साइरस द ग्रेट जो अकेमेनिड एम्पायर है उसके फाउंडर थे, तो उन्होंने पहला अटेम्प्ट लगभग आप मान लीजिए, एग्जैक्ट डेट तो कुछ पता नहीं है, तो फोर फोर्टी फाइव बी सी और फोर फोर्टी बी सी के अराउंड, सॉरी फाइव फोर्टी फाइव और फाइव फोर्टी बी सी के around,
Middle of fifth century BC sixth okay five है ओके फोर नहीं हाँ ठीक है।
six century, six century हो जाएगा ना, फाइव फोर्टी फाइव से फाइव फोर्टी, सिक्स सेंचुरी। हाँ, तो पहला जो अटेम्प्ट था उसमें हम,
So this is exactly the period where आप देखते हो जहाँ पे बुद्ध और जैन ये धर्म भी बढ़ रहा है सिटीज़ भी बढ़ रही हैं और हमने जो बात की कि Magadh का और ये सब जनपदों का ये भी आपस में चल रहा है।
हाँ। हाँ, तो उसी पीरियड में लगभग लगभग आप समझ लीजिए कि जो पहला इन्वेजन एक तरह से आप कह सकते हैं जो पर्शियन इन्वेजन था, जो फर्स्ट कैंपेन था उसमें हमको भी ये पता लगता है कि वो सक्सेस बहुत ही ज़्यादा जिसे कहते हैं फेल्ड इन्वेजन था।
ओके
उसमें हमको हमको ये जानने को मिलता है कि सात लोग वापस लौटे थे।
अच्छा।
जो दूसरा था, दूसरा आप कह सकते हैं सक्सेसफुल था, दूसरा सक्सेसफुल 538 बीसी के अराउंड जो सेकंड अटेम्प्ट था वो था, करा था उन्होंने, और उसमें जो काबुल वैली का इलाका है वो कॉन्कर हो गया था इस समय। अब जो डैरियस साइरस के बाद आता है Darius the great, Darius the great के पीरियड में हम देखते हैं गांधार और सिंध का इलाका कॉन्कर होता है। अब उसमें सिंध तो टर्म इस्तेमाल नहीं होती, लेकिन वो हिंदुश टर्म इस्तेमाल होते हैं। तो मोस्ट स्कॉलर्स ये बिलीव करते हैं कि भाई ये हिंदुश जो है वो सिंधु रीजन के बारे में बात कर रही है।
हम्म।
अब उसमें दूसरी चीज़, दूसरी हमको ये देखने को मिलता है कि कुछ स्कॉलर्स के हिसाब से जो सिंधु नदी थी सिंधु नदी के ईस्ट में भी कॉन्क्वेस्ट हुई थी। लेकिन अब जब हम अलेक्जेंडर के पीरियड में आते हैं, जब अलेक्जेंडर क्रॉस करता है इंडस, उसके बाद जो हम पढ़ते हैं उसमें कभी भी कोई ग्रीक सॉरी पर्शियन सेट्रप जो है एनकाउंटर नहीं हुए, जैसे ही अलेक्जेंडर ने क्रॉस करा इंडस को।
हम्म।
तो उसका मतलब यह है कि भाई इस एरिया में पर्शियन ऑक्यूपेशन नहीं थी, लेकिन इन्फ्लुएंस पर्शियन इन्फ्लुएंस था। कुछ जैसे नाम हम हमको देखने को मिलते हैं सोर्सेज में, जिससे हमको पता लगता है कि भाई इन्फ्लुएंस्ड था पर्शियन यहाँ पे।
तो ये जो पंजाब का जो रीजन है, क्या इसमें लैंग्वेज में अ, वो इन्फ्लुएंस उसी समय से है?
हम्म।
क्योंकि हम अभी तो मानते हैं कि जो पर्शियन वर्ड्स हैं अ, पंजाबी में काफ़ी यूज़ होते हैं, तो क्या ये हम मानते हैं कि अभी मुग़लों की वजह से और इनके राज की वजह से है, फॉरेन इन्फ्लुएंस की वजह से, लेकिन क्या ये हो सकता है कि ओल्ड पर्शियन जो उस समय भी थी तो उसका भी लैंग्वेज का भी कुछ ट्रांसफ़र हुआ होगा, इम्पैक्ट हुई होगी कल्चरली लैंग्वेजेस या लिपियाँ?
लैंग्वेजेस का तो कहना पकाना मुश्किल है क्योंकि हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है, लेकिन लिपि का हाँ, जो खरोष्ठी लिपि है, खरोष्ठी लिपि का ओरिजिन जो है अरेमिक से है।
ओके।
अरेमिक लिपि जो थी वो आप समझ लीजिए स्टेट, मतलब जो स्टेट फंक्शनिंग, जो अकेमेनिड एम्पायर में जो फंक्शनिंग होती थी उसमें जो मेन ऑफिशियल स्क्रिप्ट कह सकते हैं उसको।
मेडिटेरेनियन में।
मेडिटेरेनियन नहीं, ये आपका अकेमेनिड एम्पायर जो पूरा का पूरा मिडल ईस्ट का इलाका लगभग, लेकिन मेन उनका जो कोर था वो था पर्शिया, फारस जो प्रोविंस है ईरान का, वो उनका कोर था।
हम्म। वहाँ तक, लेकिन मेडिटेरेनियन तक, मिडल ईस्ट तक था उनका इन्फ्लुएंस।
ये पूरा जो आपका आज का टर्की है वो सब उन्होंने कॉन्कर कर रखा था, और यहाँ पे आपका लगभग सिंधु नदी के आसपास का इलाका।
हम्म। हम्म।
तो डैरियस द ग्रेट जो है वो पहली बार कॉन्कर करता है गांधार और सिंध का इलाका, specially west of Indus, east में नहीं था।
सिंध।
और जर्क्सीज जो फेमस मूवी है थ्री हंड्रेड, तो जर्क्सीज के समय भी ये था।
हम्म थ्री हंड्रेड।
और हमको दूसरा एविडेंस ये मिलता है कि जर्क्सीज की जो जो टूम्ब है वहाँ पे स्कल्पचर्स बना रखे हैं अलग अलग प्रांतों के जहाँ पे जर्क्सीज का जर्क्सीज का रूल था। तो उसमें दो जो स्कल्पचर हैं उसके नीचे एक जगह लिख रखा है कि गांधार एक व्यक्ति जो है और दूसरा है हिंदुश, कि ये व्यक्ति गांधार का है, ये व्यक्ति हिंदुश का है।
हम्म।
तो उन्होंने ऐसे उनके हाथ ऊपर करके हैं, वो आपको विकिपीडिया पे मिल जाएगी, हम डाल भी देंगे आप। तो उसमें वो दो जो लोग हैं आ, वो माना जाता है कि ये गांधार के और हिंदुश के लोग के हैं।
हम्म।
और हेरोडोटस जो ग्रीक हिस्टोरियन था जिसने लिखी थी हिस्ट्रीज बुक, उसमें वो बताता है कि जो ये सेट्रपीस थी, सेट्रपीस मतलब समझ लीजिए प्रोविंस एक तरह से, जो ग्रीक पर्शियन एम्पायर के जो ये दो सेट्रपीस थी, यहाँ से लगभग नौ टन गोल्ड सबसे प्रॉस मतलब प्रॉस्परस सेट्रपीस थी और नौ टन गोल्ड का ट्रिब्यूट जो था वो अगेमिनिड एम्पायर को जाता है।
हम्म। हम्म।
और यही आ, हमको देखने को मिलता है गॉगोमेला जो बैटल ऑफ़ गॉगोमेला है अलेक्जेंडर द ग्रेट और डेरियस द डेरियस थर्ड जो लास्ट अकेमिनिड एम्परर था उसमें जब लड़ाई लड़ी गई तो इंडियन ट्रूप्स इस्तेमाल हुए थे। और जर्क्सीज की जो ग्रीक इन्वेजन थी उसमें भी जर्क्स हमको इन्फ्लुएंस मिल मतलब हमको पता लगता है कि जो इंडियन ट्रूप्स थे हेरोडोटस बताता है जैसे कि जो ये इंडियन ट्रूप्स हैं ये कपड़ा पहनते हैं जो पेड़ पे उगता है।
अच्छा। अच्छा।
और पेड़ पे उगता है ये इसलिए है कि ये कॉटन की बात हो रही है।
कॉटन की बात।
कॉटन अभी जो हम देखते हैं कॉटन वो उसका मतलब पेड़ पे नहीं उगती लेकिन जो पुरानी जो अब ये क्योंकि नई वेराइटी को कॉटन की ओल्ड पुराने समय में जो कॉटन थी वो उस कॉटन का पेड़ होता था एक।
हम्म।
और पेड़ पे उसका फल होता था मतलब वो फूल होता था और उससे हम कॉटन लेते थे। तो कॉटन के पेड़ पे उगने वाले जो कपड़े हैं ना उसकी बात कर रहा है कॉटन की ये।
हम्म।
तो पर्शियन इन वूल मेनली इनका ये था।
तो ये लोग क्या पहनते थे? वूल पे।
कॉटन क्योंकि बहुत ही ज़्यादा रीजनल ये था।
हम्म।
कॉटन स्पेशल अभी मतलब इस पीरियड से नहीं जो अभी लेटेस्ट एक न्यूज़ आई थी कि इसराइल में कॉटन क्लोथ मिला है। और वो उसका ओरिजिन जो है वो यही इंडस का इलाका है मतलब कि हड़प्पा सभ्यता के लोग वहाँ से ट्रेड करते थे।
हम्म।
और स्पेशली जो ये मेसोपोटामिया का इलाका है यहाँ से भी हमको पता चलता है कि मेन एक आइटम आइटम जो था ट्रेड का वो कॉटन था। तो कॉटन हमेशा से हमारा आप कह सकते हैं कि बहुत इम्पोर्टेंट वो था। अब तो अब तो क्या है कि अब और और जगह पे भी होने लग गया लेकिन पहले कॉटन मेन india में ही होती।
हम्म। ठीक। तो ये पर्शियन वाला इन्वेजन हो गया। इसके बाद जो एक चीज़ बचती है वो है सदर्न india.
हम्म।
क्योंकि हमने उत्तर भारत की बात कर ली तो दक्षिण भारत में इसी पीरियड में आ, क्या हो रहा था? वहाँ पे क्या उसकी क्या history थी? क्योंकि काफ़ी डिविजन्स हमको देखने को मिलते हैं लेटर पीरियड में। तो उस समय कौन कौन वहाँ पे राज कर रहा था या सोसाइटी का स्ट्रक्चर कैसा था?
वहाँ पे जैसे वहाँ पे हमारे पास बुद्धिस्ट और जैन सोर्स उस पीरियड के तो है नहीं और सोर्सेज लगभग नील हैं। लेकिन हमारे पास आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है। तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस में बात होती है मेगालिथिक कल्चर कहते हैं उनको कि जो उस पीरियड में था पेनिनसुलर india पूरा का पूरा।
हम्म।
आपका समझ लीजिए जैसे नर्मदा आप क्रॉस करेंगे उस एरिया से लेके कन्याकुमारी तक पूरे पेनिनसुलर india में मेगालिथिक कल्चर्स थे। मेगालिथिक जो शब्द है वो मेगा मतलब बिग एक ग्रीक वर्ड है लिथोस हो गया स्टोन। तो मेगालिथिक एक स्टोन स्ट्रक्चर टाइप का होता है जैसे स्टोन हेंज जो आपने जो इंग्लैंड में है वो भी एक तरह का मेगालिथ है।
हम्म।
india में हम क्या देखते हैं india में जैसे आपने दो स्टोन के स्ट्रक्चर स्लैब्स बनाए नहीं है वो मतलब रॉक के कहीं से वो लिए दो ऐसे खड़े करे उसके ऊपर एक और लगा दिया। तो ये ऐसे आपको साइट्स मिलेंगे अलग अलग जगह पे। और बहुत मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ़ साउथ india में मिलती है हमको।
हम्म।
पूरे नॉर्थ वॉर्थ में कश्मीर से लेके सब जगह मिल रही हैं।
ओके।
लेकिन यहाँ पे डेंसिटी ज़्यादा है। और हम पाते हैं कि ये जो स्ट्रक्चर्स बना रखे हैं, इन स्ट्रक्चर्स के कुछ में नीचे बरियल है, कुछ में नहीं है।
तो ये अभी तक ब- बचे हुए कैसे हैं? क्योंकि इस जस्ट स्टोन कोई भी हटा सकता है इतने अच्छा।
नहीं, बहुत बड़े बड़े स्टोन है। वो मतलब आप समझ लीजिए काफ़ी बड़े स्टोन है। आप लिखेंगे वो टोपिकल करके मतलब इनको एक एक स्टाइल है मेन ही उसका मेगालिथ का तो ये सब बचे हैं वहाँ पे।
हाँ।
और ऐसा नहीं कि सिर्फ़ पाँच छः हैं, हज़ारों से ऊपर हैं ये।
ओके।
तो अब मान लीजिए कुछ ख़त्म भी हुए होंगे तो बहुत सारे बच रखे हैं। तो ये मेगालिथिक हमको देखने को मिलते हैं। अच्छा हम और ये जो डेटिंग है लगभग इसकी स्कॉलर्स ने करी है, हज़ार बारह सौ बीसी के करीब शुरू होती है ये, और हंड्रेड बीसी तक है।
हम्म।
और हम देख रहे हैं कि ये जिस पीरियड में जब urbanisation हो रहा है सेकंड urbanisation नॉर्दर्न प्लेन्स में तो जो उस ये नॉर्दर्न आंध्रा का इलाका है और महाराष्ट्र, विदर्भ के जो इलाके में ना यहाँ पे डेंसिटी इनकी कम हो रही है।
अच्छा।
लेकिन जो साउथ का इलाका है और डीप डीप सदर्न india में आप चले जाइए तो वहाँ पे इंटेंसिटी बढ़ रही है इस पीरियड में।
हम्म।
और कॉम्प्लेक्सिटी कॉम्प्लेक्सिटी भी बढ़ रही है कि जो ये डेवलप कर रहे हैं नए नए तो उसमें अलग अलग तरीके से थोड़ा मतलब एक्सपैंड इलाका ज़रा बड़ा है जो स्ट्रक्चर्स इस्तेमाल हो रहे हैं वो काफ़ी बड़े हैं तो कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ रही है।
हम्म।
और दूसरा हम देखने को, हमको ये मिलता है कि आयरन का यूज़ हो रहा है इसमें।
तो या तो इम्पोर्ट हुआ होगा नॉर्दर्न india से, वहाँ से लेके आए होंगे।
नहीं नहीं आयरन इंपोर्ट नहीं हुआ होगा क्योंकि जैसे जो अर्लीस्ट एविडेंस हमको आयरन के मिलते हैं ना, वो ग्यारह बारह सौ बीसी में कर्नाटक के आसपास मिलते हैं हमको।
तो वहाँ पे भी माइंस।
हाँ कर्नाटक में तो है माइंस, वो क्या कहते हैं, वहाँ पे है माइंस तो वहाँ पे मिलती हैं हमको।
हम्म। हम्म।
और इंटेंसिफिकेशन हो रहा है आपका 600 बीसी 500 बीसी के आसपास। और दूसरा हमको ये देखने को मिलता है, ये सेट मेगालिथिक कल्चर्स हैं ना, जो हमको ये मेगालिथ स्टोन्स हैं, ये सिर्फ़ बरियल्स नहीं थे, इसके आसपास सेटलमेंट्स भी थी और छः छः हेक्टेयर्स के करीब की सेटलमेंट है।
हम्म।
लेकिन ये फोर्टिफाइड सेटलमेंट नहीं थी। आसपास मतलब इनके कोई अर्थ मतलब रैम्पार्ट्स वगैरह नहीं थे, फोर्टिफाइड सेटलमेंट नहीं थी। और कल्चर मतलब आर्कियोलॉजी से आप कुछ ही लिमिटेड ही जान सकते हैं, स्पेशली क्या जैसे क्या कल्चर था वो जानना बहुत मुश्किल है।
हम्म।
तो बेसिक ये इन्फॉर्मेशन हमको देखने को मिलती है। लेकिन हाँ, ये हम ज़रूर कह सकते हैं कि जो ये मेगालिथिक बना रहे हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि भाई आदिमान मतलब जो एक कॉम्प्लेक्स सोसाइटी का एक हमको व्यू मिलता है, क्योंकि जो मेगालिथिक स्ट्रक्चर बनाना होता है तो उसमें भी आपको एक सोर्स स्किल्ड स्किल्ड चाहिए।
स्किल्ड चाहिए।
फिर उसके बाद चार लोग उससे नहीं बनेगा, थोड़ी मतलब ज़्यादा लोग रहने चाहिए क्योंकि इतना भारी मटेरियल है ये, तो उसको बनाना, उसकी कॉम्प्लेक्सिटी मतलब उसमें एक बरियल आप डाल रहे हैं और बरियल डाल रहे हैं तो उसमें जैसे हमको देखने को मिलता है कि औजार आयरन के हैं, बहुत सारे मिल रहे हैं बरियल के साथ, तो उसमें हम ये कह सकते हैं कि जो जिसको डाला है वो वहाँ का लोकल चीफ्टन वगैरह होगा।
हम्म। हम्म। Largely but this is a transition कि धीरे धीरे प्रोग्रेस हो रही है बट वहाँ उस स्टेज पे नहीं पहुँचे हैं जहाँ पे नॉर्दर्न प्लेन्स में सिटीज़ का डेवलपमेंट हो रहा है वो यहाँ पे नहीं दिखने को मिलता है उस समय।
हम्म। अब जैसे इसमें ना आ जाती है अब डिबेट कि कुछ स्कॉलर्स का कहना है, जैसे कुछ साइट्स मिली हैं, अब उसकी डेटिंग के बारे में पूरी मेन कहानी चल रही है कि डेटिंग, अर्ली डेटिंग अगर इस जो साइट्स हैं वो अगर 600 बीसी के आसपास उनकी डेटिंग मिल गई जो सदर्न india में मिली हैं, जो जिसमें हम कह सकते हैं कि सिटीज़ की पहली पहली लक्षण शुरू हो गए, तो अगर 600 बीसी के आसपास है तो मतलब यहाँ पे इंडिपेंडेंट ऑफ नॉर्दर्न india यहाँ पे भी सिटीज़ डेवलप होनी शुरू हो गई।
अच्छा। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी आ, मतलब इतना मेरे पास, मेरे को नहीं लगता कि कॉन्क्लूसिव एविडेंस है हमारे पास।
हम्म। ठीक है तो नेक्स्ट एपिसोड ऑन Mauryas.
ठीक, चलिए, thank you.
चलिए धन्यवाद।